नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं। लेट से आपका grammar है S arrow small D capital A slash small A capital B. Second production है आपका capital A arrow small B capital A slash small C और नेक्स्ट प्रोडक्शन है B arrow small B capital B slash small C. तो यहाँ पर आपके जो वेरिएबल्स हो जाएँगे वो हो जाएँगे S capital A capital B, terminals हो जाएँगे small A small B small C and small D. आपको चेक करना है कि ये grammar आपका एल आर जीरो grammar होगी या नहीं होगी। तो आपको कॉन्फ्लिक्ट्स आप चेक कर लीजिए, अगर यहाँ पर कोई भी एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं आता है तो ये grammar आपका एल आर जीरो grammar हो जाएगी। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए आप canonical collection of L R zero items को लिखेंगे। तो सबसे पहले तो इस grammar के लिए आप ऑगमेंटेड grammar लिखिए। ऑगमेंटेड grammar में आप क्या करेंगे, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा प्रोडक्शन ऐड कर देंगे एस डैश एरो एस, तो आपको इसके लिए ऑगमेंटेड grammar यहाँ पर मिल जाएगा। और फिर आप स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करेंगे closure of S dash, closure of S dash arrow dot S से, यानी यहाँ से आपने स्टार्ट किया तो इसका क्लोजर क्या हो जाएगा, इसका क्लोजर हो जाएगा S dash arrow dot S, S arrow dot D A slash dot A B, तो ये इसका क्लोजर हो जाएगा। तो ये लेट से आपका आई नॉट स्टेट है, ये आपकी स्टार्टिंग स्टेट हो जाएगा। फिर देखिए कैपिटल एस के लिए आपका एक गो टू होगा, तो कैपिटल एस के लिए गो टू हो जाएगा closure of S dash arrow dot S, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा S dash arrow dot S. तो ये आप यूज़ करेंगे एक्सेप्टेड के लिए, ठीक है ना, ये आपका एक्सेप्टेड के लिए आपका यूज़ करेंगे। फिर देखिए आपका एक रिडक्शन, फिर देखिए एक गो टू आपका होगा स्मॉल डी के लिए, तो go to I naught comma small D, ये आपको दे देगा क्लोजर, ये आपको दे देगा closure S arrow D dot A, और ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा S arrow D dot A, और फिर चूँकि आपका ए आ चुका है तो ए से वाले प्रोडक्शन को भी आप इंक्लूड कर लेंगे, A arrow dot B A dot C, तो ये स्टेट आपको मिल जाएगा। लेट से ये जो स्टेट है ये आपका आई टू स्टेट है। फिर देखिए स्मॉल ए के लिए आपका गो टू पॉसिबल है, तो स्मॉल ए के लिए आप गो टू आप यहाँ पर लगाएँगे तो आपको मिल जाएगा closure of S arrow small A dot B, इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा S arrow small A dot B, और बी वाले प्रोडक्शन आप लिखेंगे तो B arrow dot B capital B slash dot small C.
तो ये आपको नई स्टेट मिल जाएगा तो ये आपकी हो जाएगी I three state one state. तो देखिए I one state आपका कंप्लीट हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर आपका गो टू फ़ंक्शन यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। आई टू स्टेट की बात करें तो आप गो टू लगा सकते हैं कैपिटल ए के लिए। तो कैपिटल ए के लिए अगर आप गो टू लगाएँगे तो आपको ये मिल जाएगा। Closure of S arrow D A dot और ये क्या हो जाएगा? ये इक्वल हो जाएगा S arrow D A dot के। यानी आप देख रहे हैं ये आइटम यहाँ पर रिड्यूस हो गया। इस स्टेट पर ये वाला आइटम आपका रिड्यूस हो चुका है। ये आपकी फोर्थ स्टेट होगी और यहाँ पर आपका रिडक्शन परफॉर्म हो रहा है। तो यहाँ पर नोट कीजिए, यहाँ पर इस स्टेट पर केवल एक ही आइटम रिड्यूस हुआ है, यानी more than one item reduce नहीं हुए हैं तो आपका यहाँ पर कोई भी आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। दूसरी चीज़ यहाँ पर नोट कीजिए कि आपका यहाँ पर किसी भी टर्मिनल्स के लिए कोई भी आउट एरो नहीं है, किसी भी टर्मिनल्स के लिए कोई भी आउट एरो नहीं है, यानी एक्शन पार्ट में आप ऐसा बोल सकते हैं कि एक्शन पार्ट में चूँकि किसी भी टर्मिनल के लिए कोई भी आउट एरो नहीं है तो एक्शन पार्ट में कोई भी शिफ्ट एंट्रीज यहाँ पर नहीं आएगी। ठीक है ना? यानी आपका एक्शन पार्ट में केवल यहाँ पर एक ही रिड्यूस एंट्री होगी और वो रिड्यूस एंट्री होगी इस प्रोडक्शन के नंबर के अकॉर्डिंगली। तो ये आपका फ़र्स्ट प्रोडक्शन है तो आर वन आपका, आप ऐसा बोल सकते हैं, ये आपका आर वन है, आर वन रिडक्शन यहाँ पर हुआ है। ये देखिए, ये आपका आर वन हो जाएगा, ये are to हो जाएगा। तो ये आपका आर वन रिडक्शन है, ये आपका are to reduction है, ये इसी तरीके से ये आर थ्री, ये आपका आर फोर रिडक्शन है, ये आपका आर फाइव रिडक्शन है और ये आपका आर सिक्स रिडक्शन है और ये तो आपका ग्रामर का पार्ट ही नहीं है। तो यहाँ पर आपका आर वन रिडक्शन हुआ है, या इसका मतलब इस स्टेट पर आपका कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं मिल रहा है। उसी तरीके से स्मॉल बी के लिए आप गो टू लगाइए, तो स्मॉल बी के लिए अगर आप गो टू लगाएँगे तो आपको मिल जाएगा closure of A arrow small B dot A और उससे आपको मिल जाएगा A arrow small B dot A. इसका क्लोजर आप लेंगे और इसका क्लोजर लेने पर आपको मिल जाएगा ए वाले प्रोडक्शन और इंक्लूड कर देंगे तो आपको मिल जाएगा dot B A slash dot C. तो ये लेट से आपका आई फाइव स्टेट है। अब देखिए स्मॉल सी के लिए भी आपका यहाँ पर गो टू होगा, तो स्मॉल सी के लिए अगर आप गो टू लेंगे तो आपको मिल जाएगा closure of A arrow C dot और जिसको कि सॉल्व करने पर आपको मिलेगा A arrow small C dot, यानी ये आइटम आपका रिड्यूस हुआ है। ये कौन सा आइटम है जो आपका रिड्यूस हुआ है? ये आपका फोर्थ रिडक्शन हुआ है, ए एरो स्मॉल सी आपका फोर्थ रिडक्शन हुआ है, तो यहाँ पर आई फोर हुआ है और ये स्टेट हो जाएगा आपका आई सिक्स। यहाँ पर फिर आप नोट कर सकते हैं आपका कोई भी आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है क्योंकि more than one item reduce नहीं हुए हैं इस स्टेट पर। इस स्टेट पर केवल एक ही आइटम रिड्यूस हुआ है और इस स्टेट पर आपका किसी भी टर्मिनल के लिए कोई भी आउट एजेस नहीं है, यानी एक्शन पार्ट में आपका कोई भी शिफ्ट एंट्रीज यहाँ पर नहीं होगी, यानी यहाँ पर ना तो आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट है, ना ही कोई एस, ना तो यहाँ पर कोई आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट है, ना ही आपका यहाँ पर कोई आर आर कॉन्फ्लिक्ट है।
ठीक है ना? तो कॉन्फ्लिक्ट चेक करने के लिए आप केवल रिड्यूस्ड आइटम वाली स्टेट को देखेंगे, यानी एक ऐसी स्टेट को आप चेक करेंगे जहाँ पर कि एक आइटम रिड्यूस हुआ है और फिर वहाँ पर उसी स्टेट पर हम चेक करेंगे क्या ऐसा पॉसिबिलिटी है कि कोई दूसरा आइटम भी उसी स्टेट पर रिड्यूस हुआ हो या किसी टर्मिनल के लिए कोई एस गई हो जिससे कि एक्शन पार्ट में कोई शिफ्ट एंट्रीज आ जाए। तो कॉन्फ्लिक्ट चेक करने के लिए एस आर या आर आर के लिए आप एक ऐसी स्टेट फाइंड आउट करेंगे जहाँ पर कि कोई रिडक्शन पॉसिबल हो, यानी एक आर तो आपको मिल गया, अब या तो आप दूसरा आर फाइंड आउट करेंगे या फिर आप एस फाइंड आउट करेंगे, शिफ्ट फाइंड आउट करेंगे। तो शिफ्ट आपको मिलेगा टर्मिनल्स पर आउट एजेस के लिए और रिड्यूस आपको मिलेगा जब आपको एक और फाइनल आइटम आइटम यहाँ पर मिल जाता है। तो ये आपका इस इस स्टेट पर आपका कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं आया है। तो ये आपका आई टू स्टेट कंप्लीट हो चुकी है। अब बात करते हैं I three state की। I three state पर आप गो टू फंक्शन लगाएंगे स्मॉल बी के लिए, तो स्मॉल बी के लिए जब गो टू फंक्शन लगाएंगे तो आपको मिल जाएगा S arrow small A capital B dot, आपका आई सेवन स्टेट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कौन सा रिडक्शन हुआ है, यहाँ पर रिडक्शन हुआ है आपका फिफ्थ, यानी फिफ्थ रिडक्शन आपका हुआ है, सॉरी यहाँ पर आपका रिडक्शन हुआ है सेकंड, यानी आपका सेकंड रिडक्शन आपका यहाँ पर हुआ है, तो ये आपका are to reduction हुआ है। अगेन आप ऐसा बोल सकते हैं कि इस स्टेट पर भी आपका कोई भी आर आर या एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, तो अभी तक आपको कोई भी कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर नहीं मिला है। और स्मॉल बी के लिए क्या होगा, स्मॉल बी के लिए आप चेक कीजिए, तो देखिए स्मॉल बी के लिए आप क्या होगा, आप गो टू फंक्शन लगाएंगे तो आपका हो जाएगा ये go to I three comma small B, और आपको मिल जाएगा, ये हो जाएगा आपका closure of B arrow small B dot B, और इसके, इसको सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा B arrow small B dot B, ठीक है ना। इसका आपको क्लोजर लेना होगा, तो इसका क्लोजर लेने के लिए आपको ये बी वाले प्रोडक्शन को भी ऐड करना पड़ेगा, तो आपको मिल जाएगा B arrow dot B capital B slash dot C. तो ये आपकी नेक्स्ट स्टेट आपको मिल जाएगा, ये आपका हो गया आई एट। अब यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी और बची है स्मॉल सी, तो स्मॉल सी के लिए अगर आप गो टू लगाएंगे तो आपको B arrow small C dot मिल जाएगा, यानी यहाँ पर फिर से रिडक्शन हुआ है। कौन सा रिडक्शन हुआ है, आपका रिडक्शन हुआ है आर सिक्स, यानी आर सिक्स आपका रिडक्शन हुआ है और ये स्टेट हो जाएगा आपका I nine. फिर से आप ऐसा बोल सकते हैं कि इस स्टेट पर भी आपका कोई भी आर आर या एस आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है। कंप्लीट हो चुका है। फोर्थ स्टेट आपका कोई भी पॉसिबिलिटी यहाँ पर है नहीं है। फिफ्थ स्टेट में देखिए आपका स्मॉल ए के लिए पॉसिबिलिटी है, तो स्मॉल ए के लिए फिफ्थ स्टेट में देखिए आप कैपिटल ए के लिए पॉसिबिलिटी है, तो कैपिटल ए के लिए अगर आप गो टू लगाते हैं तो आपको मिल जाएगा go to of I five comma capital A, जिससे कि आपको मिलेगा closure A arrow small B capital A dot, और जिसको कि जो इक्वल हो जाएगा आपका A arrow small B capital A dot के। तो ये आपको एक नई स्टेट मिली, ये स्टेट आपका हो जाएगा आई टेन, यानी ये आपका आई टेन स्टेट हो जाएगी। और यहाँ पर कौन सा रिडक्शन हुआ है, आपका थर्ड रिडक्शन हुआ है, यानी आपका यहाँ पर आर थ्री हुआ है। यहाँ पर फिर आप ऐसा बोल सकते हैं कि इस स्टेट, इस स्टेट पर भी आपका कोई भी रिड्यूस रिड्यूस या शिफ्ट रिड्यूस कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर कोई भी अराइज नहीं हुआ है। स्मॉल बी के लिए देखिए, स्मॉल बी के लिए आप लगाएंगे go to I five comma small B, जो कि आपको दे देगा closure of A arrow B dot A, यानी आपको इसी यही स्टेट मिल जाएगा, सेम स्टेट मिल जाएगी। यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि स्मॉल बी के लिए आपका ये सेल्फ लूप हो जाएगा। अब बात करते हैं स्मॉल सी, तो स्मॉल सी के लिए आपको क्या मिल जाएगा, स्मॉल सी के लिए आपको मिल जाएगा closure of A arrow C dot, यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि स्मॉल सी के लिए आप शिफ्ट कर जाएंगे सिक्स स्टेट पर। तो ये देखिए स्मॉल सी के लिए आपका ये इस तरीके से आपका ये शिफ्ट हो जाएगा। तो आपका ये फिफ्थ स्टेट भी हो चुका है, सिक्स्थ स्टेट आपका ऑलरेडी कंप्लीटेड है, सेवेंथ स्टेट भी आपका ऑलरेडी कंप्लीटेड है। एट्थ स्टेट को देखते हैं, एट्थ स्टेट पर आपका पॉसिबिलिटी है कैपिटल बी के लिए, तो कैपिटल बी के लिए अगर आप यहाँ पर गो टू लगाएंगे तो आपको मिल जाएगा closure of B arrow small B capital B dot, जो कि इक्वल हो जाएगा B arrow small B capital B dot के। तो ये यहाँ पर देख, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक नई स्टेट आपको मिली है, ये स्टेट हो जाएगा आपका इलेवन स्टेट, ठीक है ना। और यहाँ पर रिडक्शन क्या हुआ, रिडक्शन हुआ है B arrow small B capital B का, यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये आर फाइव आपका यहाँ पर लगा है। अगेन आप ऐसा बोल सकते हैं चूंकि यहाँ पर रिडक्शन हुआ है, आ, लेकिन यहाँ पर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ना तो यहाँ पर आर आर कॉन्फ्लिक्ट है, ना ही आपका कोई एस आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर प्रेजेंट है। तो कैपिटल बी के लिए आपने पॉसिबिलिटी कवर की। अब स्मॉल बी के लिए देखते हैं, तो स्मॉल बी के लिए अगर आप गो टू लगाएंगे यानी go to I eight comma small B, तो आपको मिल जाएगा closure of B arrow small B dot B, यानी आप इसी स्टेट पर आ जाएंगे, यानी स्मॉल बी के लिए आपका हो जाएगा सेल्फ लूप। उसी तरीके से अगर आप स्मॉल सी के लिए गो टू लगाएंगे तो सी डॉट, यानी आप बोल सकते हैं कि स्मॉल सी के लिए आप इस स्टेट पर शिफ्ट कर जाएंगे। तो आपका ये एट्थ स्टेट भी कंप्लीट हो चुका है, नाइन्थ स्टेट आपका ऑलरेडी कंप्लीटेड है, टेंथ स्टेट भी ऑलरेडी कंप्लीटेड है और इलेवन स्टेट भी आपका ऑलरेडी कंप्लीटेड है। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि इस ग्रामर के लिए आपकी टोटल ट्वेल्व स्टेट्स होंगी, zero to eleven total twelve states होंगी और ये आपका हो जाएगा canonical collection of L R zero atoms. और यहाँ पर आप ऐसा बोल सकते हैं कि number of inadequate state आपका जीरो हो जाएगा, क्योंकि किसी भी स्टेट पर कोई भी रिड्यूस या शिफ्ट रिड्यूस कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर नहीं है। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि given grammar is L R zero grammar. अब देखिए एक ग्रामर अगर एल आर जीरो है तो वो ग्रामर आपका एस एल आर वन भी होगी और वो ग्रामर आपका C L A L R one भी होगी, वो तो ये ग्रामर आपका एल एल आर वन भी होगी और ये ग्रामर आपका सी एल आर वन भी होगी, या आप इसको बोल सकते हैं कि ये ग्रामर आपका एल आर वन भी होगी। अब चेक करते हैं कि क्या ये ग्रामर एल एल वन है, तो देखिए ये प्रोडक्शन जाएगा स्मॉल डी स्मॉल ए, ये production small B small C, ये production small B small C, ठीक है ना। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि given grammar is also an L L one grammar, तो ये ग्रामर आपका एल एल वन ग्रामर भी होगी।
एक चीज़ और नोट कीजिए कि हमने ये बोला है कि अगर एक ग्रामर एल आर ज़ीरो है तो वो grammar S L R one भी होगी, ठीक है ना। अगर एक ग्रामर एल आर ज़ीरो है तो वो ग्रामर आपका एस एल आर वन भी होगी। ऐसा हम कैसे बोल सकते हैं? ऐसा हम इसलिए बोल सकते हैं कि अगर एल आर ज़ीरो में कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, एल आर ज़ीरो कब होगी? एल आर ज़ीरो तब होगी जब उसमें कोई भी शिफ्ट रिड्यूस या रिड्यूस रिड्यूस कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। तो अगर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट एल आर ज़ीरो में नहीं है तो एस एल आर वन में तो कॉन्फ्लिक्ट आ ही नहीं सकता। क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि एल आर ज़ीरो से एस एल आर वन में हम क्या चेंज करते हैं? हम रिड्यूस एंट्रीज को कम करते हैं। तो अगर ज़्यादा रिड्यूस एंट्रीज पहले थी, जैसे किसी केस में देखिए, इस केस में पहले ज़्यादा रिड्यूस एंट्रीज थी, उसकी वजह से ही जब कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं आ रहा है तो रिड्यूस एंट्रीज को कम करने पर तो आपका कॉन्फ्लिक्ट आने का कोई सवाल ही नहीं है। इसका मतलब ऐसा बोल सकते हैं कि अगर एक ग्रामर एल आर ज़ीरो है तो एस एल आर वन भी होगी, क्योंकि अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट एल आर ज़ीरो में प्रेजेंट नहीं है, कोई भी एस आर या R R conflict L R zero में प्रेजेंट नहीं है, तो चूँकि आप यहाँ पर जाने पर उस रिड्यूस एंट्रीज को कम कर देंगे, रिड्यूस एंट्रीज को आप यहाँ पर कम कर रहे हैं क्योंकि एस एल आर वन के केस में आप रिड्यूस एंट्रीज को केवल और केवल फॉलो ऑफ अल्फा में ही डाल रहे हैं, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि जो कि आपके रिड्यूस एंट्रीज यहाँ पर कम हो जाएगा, तो अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट एस आर या आर आर यहाँ पर नहीं है तो यहाँ पर आपका एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट नहीं होगा। इसका मतलब अगर एक ग्रामर एल आर ज़ीरो है तो एस एल आर वन भी होगी। या अगर आप इसका निगेशन लें, निगेशन लें, अगर एक ग्रामर आपका एस एल आर वन नहीं है, अगर एक ग्रामर आपका एस एल आर वन नहीं है तो वो ग्रामर आपका एल आर ज़ीरो भी नहीं होगी। ऐसा हम कैसे बोल सकते हैं? ऐसा हम इसलिए बोल सकते हैं कि एक ग्रामर एस एल आर वन कब नहीं होगी? एक ग्रामर एस एल आर वन तब नहीं होगी जब या तो वहाँ पर एस आर कॉन्फ्लिक्ट हो या वहाँ पर आर आर कॉन्फ्लिक्ट हो, ठीक है ना। एक grammar S L R one कब नहीं होगी? तो एक grammar S L R one तब नहीं होगी जब S L R one parsing table में, S L R one parsing table में या तो एस आर कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट हो या फिर आपका आर आर कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट हो। इसका मतलब आप ऐसा बोल सकते हैं कि एस एल आर वन में आपने रिड्यूस एंट्रीज को पहले से ही कम कर रखा है, पहले से ही आपने रिड्यूस एंट्रीज को कम कर रखा है क्योंकि आप रिड्यूस एंट्रीज को कर रहे हैं केवल और केवल फॉलो ऑफ अल्फा में, ब्लाइंडली उसको फिल नहीं कर रहे हैं, ब्लाइंडली रिड्यूस एंट्रीज को आप फिल नहीं कर रहे हैं, रिड्यूस एंट्रीज को आप फिल कर रहे हैं केवल और केवल फॉलो ऑफ अल्फा में। और आप फॉलो ऑफ अल्फा में फिल करने के बाद भी अगर आपको कोई कॉन्फ्लिक्ट मिल रहा है तो फिर अगर आप ब्लाइंडली फिल करेंगे तो डेफिनेटली वो कॉन्फ्लिक्ट आपका पहले वाला तो रहेगा ही रहेगा, साथ में ऐसा हो सकता है कि एक्स्ट्रा कॉन्फ्लिक्ट्स और मिल जाए, ठीक है ना। तो एक grammar S L R one कब नहीं होगी? एक grammar S L R one तब नहीं होगी जब S L R one parsing table में या तो एस आर कॉन्फ्लिक्ट हो या आर आर कॉन्फ्लिक्ट हो। इसका मतलब उस S L R one parsing table में जब पहले से ही रिड्यूस एंट्रीज को कम करने पर भी अगर कॉन्फ्लिक्ट मिल रहा है तो रिड्यूस एंट्रीज को ब्लाइंडली फिल करने पर तो आपके कॉन्फ्लिक्ट्स और भी इंक्रीज हो सकते हैं, या इंक्रीज न भी हो तो जो एग्जिस्टिंग आपके कॉन्फ्लिक्ट्स थे वो तो वहाँ पर रहेंगे ही, ठीक है ना। तो इसलिए हम ऐसा बोल सकते हैं कि अगर एक ग्रामर एस एल आर वन नहीं है तो ग्रामर एल आर ज़ीरो भी नहीं होगी, क्योंकि जो कॉन्फ्लिक्ट्स यहाँ पर प्रेजेंट है डेफिनेटली वो कॉन्फ्लिक्ट्स तो यहाँ पर प्रेजेंट रहेंगे ही रहेंगे, साथ में कुछ एक्स्ट्रा कॉन्फ्लिक्ट्स भी आ सकते हैं क्योंकि आप यहाँ पर रिड्यूस एंट्रीज को ब्लाइंडली फिल कर रहे हैं। ग्रामर जो है, ये गिवन ग्रामर जो है ये आपका एल एल वन भी है, एल आर जीरो भी, एस एल आर वन भी, एल एल आर वन भी, सी एल आर वन भी और एल आर वन भी है। क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, check the following grammar is L R zero और not. Check the following grammar is L R zero और not. तो सबसे पहले ये आपका एक grammar गिवन है, तो ये आपका फर्स्ट प्रोडक्शन है, ये सेकंड प्रोडक्शन है, ये आपका थर्ड प्रोडक्शन है। तो आपका नंबरिंग हम इसकी कर देते हैं कि ये आपका फर्स्ट रिडक्शन है, ये सेकंड रिडक्शन है और ये आपका थर्ड रिडक्शन है। तो R one, R two, R three. तो सबसे पहले हम इस grammar को ऑग्यूमेंट करते हैं। तो इस grammar को आप ऑग्यूमेंट कर सकते हैं इस प्रोडक्शन को ऐड करके, ठीक है ना। फिर आप स्टार्ट कीजिए स्टार्टिंग स्टेट से, तो आप क्लोजर ले लेंगे यहाँ पर, स्टार्ट करेंगे आप स्टार्टिंग स्टेट से और आपको चेक करना है कि ये grammar आपका एल आर जीरो grammar है या नहीं है। तो स्टार्ट कीजिए स्टार्टिंग स्टेट जीरो से, तो closure S dash arrow dot S, तो वो आपको देगा S dash arrow dot S. और देखिए फिर डॉट के बाद में आपका वेरिएबल कैपिटल एस है, तो कैपिटल एस वाले प्रोडक्शंस को भी आप कवर करेंगे तो एस एरो डॉट ये प्रोडक्शन आपको मिल जाएगा। अब देखिए फिर यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी है, एक आपका कैपिटल एस के लिए गो टू है और एक आपका लेफ्ट ब्रैकेट के लिए गो टू होगा। तो कैपिटल एस के लिए अगर आप गो टू लगाएंगे तो आपको ये मिल जाएगा, यानी ये I one state हो जाएगा। ये आप यूज़ करेंगे for acceptation, for successful completion, successful completion या एक्सेप्टेंस के लिए आप इस स्टेट को यूज़ करेंगे। लेफ्ट ब्रैकेट पर अगर आप गो टू लगाएंगे तो आपको आप, आप यहाँ पर लिखेंगे go to I naught comma left bracket और जो इक्वल हो जाएगा is equal to closure of S arrow left bracket dot L closing bracket, ठीक है ना। तो यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि आपको इसका क्लोजर लेना होगा, ठीक है ना। तो इसका गो टू लेंगे तो आपको मिल जाएगा इसका क्लोजर। इसका क्लोजर क्या हो जाएगा, इसके क्लोजर में आप इसको, इस प्रोडक्शन को इंक्लूड करेंगे, प्लस देखिए डॉट के बाद आपका वेरिएबल एल है तो एल वाले प्रोडक्शंस को भी आप यहाँ पर इंक्लूड करेंगे। तो देखिए एल वाला प्रोडक्शन ये है, तो आप लिखेंगे L arrow dot L comma S slash dot S, यानी एल एरो डॉट एस और L arrow dot L comma S, ये दो प्रोडक्शन आप यहाँ पर ऐड करेंगे। अब देखिए डॉट के बाद एल है, डॉट के बाद एल है और एल वाले प्रोडक्शंस को आप ऑलरेडी इंक्लूड कर चुके हैं। यहाँ पर देखिए डॉट के बाद कैपिटल एस है, तो एस वाले प्रोडक्शन को भी आप यहाँ पर इस डॉट के बाद यहाँ पर कैपिटल एस है तो इसकी वजह से आप इस वाले प्रोडक्शन को भी यहाँ पर ऐड कर देंगे, तो एस एरो डॉट ये प्रोडक्शन भी आपका यहाँ पर इंक्लूड हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपकी गो टू फंक्शंस यहाँ पर क्या-क्या हो सकते हैं। तो गो टू फंक्शंस हो सकते हैं आपका यहाँ पर कैपिटल एल के लिए और कैपिटल एस के लिए। तो ये दो वेरिएबल के लिए आप गो टू लगाएंगे, यानी go to I naught comma capital L, तो आपको ये मिल जाएगा। यानी जो आपका अगर एल से पहले, कैपिटल एल से पहले अगर डॉट होगा तो वो आपका शिफ्ट हो जाएगा कैपिटल एल के बाद। तो यहाँ पर देखिए ये आपका ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा go to, go to I two comma capital L, यानी जो डॉट अगर कैपिटल एल से पहले होगा तो वो आपका डॉट कैपिटल एल के बाद आ जाएगा। तो देखिए ऐसे कितने प्रोडक्शन है जिनमें कि डॉट कैपिटल एल से पहले था। तो देखिए ये दो प्रोडक्शन है जहाँ पर कि आपका डॉट कैपिटल एल से पहले था, तो आपका जो है इस गो टू का आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका closure क्लोजर ऑफ, तो देखिए फर्स्ट प्रोडक्शन तो आपका ये हो जाएगा जिसमें कि आपका डॉट एल के बाद शिफ्ट हो जाएगा, कॉमा सेकंड प्रोडक्शन आपका ये हो जाएगा जिसमें कि आप ये इस डॉट को एल के बाद यहाँ पर शिफ्ट कर देंगे, यानी आपको इनका क्लोजर लेना होगा। तो देखिए इसका जब आप क्लोजर लेंगे तो यहाँ पर कोई नया प्रोडक्शन आपको नहीं मिलेगा, और उसी तरीके से जब इसका आप क्लोजर लेंगे तो इसमें भी आपको कोई नया प्रोडक्शन नहीं मिलेगा क्योंकि डॉट के बाद कोई वेरिएबल यहाँ पर नहीं है। तो ये इसका क्लोजर लेने पर आपको यही मिल जाएगा, यानी एक नई स्टेट आपको मिलेगी I three. और कैपिटल एस के लिए अगर आप गो टू लगाएंगे तो आपका ये यहाँ पर ये रिडक्शन हो जाएगा। देखिए कौन सा रिडक्शन हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर आपका आर थ्री रिडक्शन हुआ है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस स्टेट पर आपका आर थ्री रिडक्शन हुआ है, लेकिन यहाँ पर कोई भी शिफ्ट मूव नहीं है या कोई दूसरा रिड्यूस मूव नहीं है। इसका मतलब इस स्टेट पर आपका कोई भी कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर नहीं आ रहा है, ठीक है ना। और स्मॉल और लेफ्ट ब्रैकेट के लिए, लेफ्ट ब्रैकेट के लिए आपका यहाँ पर ये सेल्फ लूप आ जाएगा, ठीक है ना। Go to I two comma left bracket is equal to closure of S bracket dot L bracket close, तो आपको क्या मिल जाएगा, वो यही मिल जाएगा, यानी लेफ्ट ब्रैकेट के लिए आपका यहाँ पर सेल्फ लूप हो जाएगा। फिर देखिए आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपकी दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, एक तो आपका क्लोजिंग ब्रैकेट और दूसरा आपका कॉमा। तो आप अगर यहाँ पर लगाएंगे go to I two comma closing bracket तो आपको मिल जाएगा क्लोजर ऑफ this, यानी इसका आपको क्लोजर लेना पड़ेगा और जिसका क्लोजर आपको यही मिल जाएगा, यानी ये आपका रिडक्शन हो चुका है। ये कौन सा रिडक्शन है आपका, ये रिडक्शन है आपका आर वन, यानी फिफ्थ स्टेट पर आपका आर वन रिडक्शन हुआ है। अब जैसा कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, यहाँ पर कोई भी आर आर कॉन्फ्लिक्ट या एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, क्योंकि कोई दूसरा प्रोडक्शन यहाँ पर ना तो रिड्यूस हुआ है और ना ही किसी टर्मिनल पर आपका यहाँ पर आउट एरो है, ठीक है ना। आउटसाइड एरो नहीं है किसी भी टर्मिनल के लिए, तो कोई शिफ्ट नहीं है, कोई दूसरा प्रोडक्शन रिड्यूस नहीं हुआ है तो कोई दूसरा आपका आर नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट आपका नहीं आ रहा। अब देखिए कॉमा की बात करें हम तो go to I three comma comma, तो कॉमा के लिए आप, आपका क्या होगा, डॉट कॉमा के बाद शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए डॉट कॉमा के बाद आपका शिफ्ट हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर फिर आप इसका ले लेंगे क्लोजर, तो इसका क्लोजर लेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या है आपका कैपिटल एस है, तो कैपिटल एस वाले प्रोडक्शन को भी आप यहाँ पर ऐड कर देंगे तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए अगर आप कैपिटल एस के लिए गो टू लगाएंगे तो आपको ये वाली स्टेट मिल जाएगा। कैपिटल एस के लिए अगर गो टू लगाएंगे तो आपको ये वाली स्टेट मिल जाएगा, यानी यहाँ पर कौन सा रिडक्शन हुआ है आपका, यहाँ पर आपका are to, यानी are to reduction यहाँ पर हुआ है। फिर से हम ऐसा बोल सकते हैं कि इस स्टेट पर भी आपका कोई भी एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। और लेफ्ट ब्रैकेट के लिए अगर आप गो टू लगाएंगे तो आपको ये सेम स्टेट मिल जाएगा। इसका मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि इस ग्रामर के लिए, गिवन ग्रामर के लिए अगर आप canonical collection of L R zero items create करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर आपकी कितनी स्टेट्स हैं, यहाँ पर टोटल आपकी एट स्टेट होंगी, state zero to state seven, ठीक है ना। तो उसके लिए अगर आप L R zero parsing table create करते हैं इस ग्रामर के लिए, गिवन ग्रामर के लिए अगर आप L R zero parsing table create करते हैं तो L R zero parsing table आपका ये हो जाएगा, ठीक है ना। ये हमने केवल एक्शन पार्ट लिखा हुआ है और इसके लिए आप गो टू पार्ट भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। हम ऐसा बोल सकते हैं the above grammar is L R zero, the above grammar is L R zero because there is no S R और R R conflict in this L R zero parsing table.
तो ये जो ग्रामर है, ये ग्रामर आपका एल आर ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि इस ग्रामर में की जो L R zero parsing table है, उसमें आपका कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं आ रहा है, ना तो यहाँ पर आर आर कॉन्फ्लिक्ट है, ना ही यहाँ पर कोई एस आर कॉन्फ्लिक्ट है। टोटल यहाँ पर आपकी एट स्टेट्स होंगी ज़ीरो टू सेवन। अब यहाँ पर एक चीज़ और आप नोट कीजिए कि जो कॉन्फ्लिक्ट आएँगे वो कॉन्फ्लिक्ट आपके एक्शन पार्ट की वजह से होंगे। गो टू पार्ट आपका कभी भी कॉन्फ्लिक्ट में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। तो आपको केवल एक कॉन्फ्लिक्ट्स के लिए अगर आप चेक कर रहे हैं तो दो टाइप के कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं। एस एस ओ कॉन्फ्लिक्ट आपका हो ही नहीं सकता, तो आपके दो टाइप के कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, या तो एस आर या आर आर, ठीक है ना। तो दो टाइप के आपके कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं और आपका जो गो टू पार्ट है वो आपका कभी भी कॉन्फ्लिक्ट में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, यानी आपको केवल एक्शन पार्ट के लिए चेक करना है, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट्स आपके केवल एक्शन पार्ट में ही आएँगे और एक्शन पार्ट में आपके टर्मिनल्स होते हैं। इसका मतलब कॉन्फ्लिक्ट चेक करने के लिए आप दो चीज़ें चेक करेंगे। फर्स्ट चीज़ आप चेक करेंगे रिड्यूस्ड आइटम को और सेकेंड चीज़ चेक करेंगे आप टर्मिनल्स पर, ठीक है ना। तो आप रिड्यूस्ड आइटम को चेक कीजिए, अगर किसी भी स्टेट पर कोई भी रिड्यूस्ड आइटम है, लेट से अल्फा एरो बीटा, अगर आपका रिड्यूस्ड आइटम है किसी भी स्टेट पर, तो वहाँ पर आप दो चीज़ें चेक करेंगे। फर्स्ट चीज़ तो आप ये चेक करेंगे कि कहीं कोई दूसरा रिड्यूस्ड आइटम तो नहीं है इस सेम स्टेट पर, गामा एरो डेल्टा, ठीक है ना। तो इस सेम स्टेट पर आपके दो आइटम्स रिड्यूस हुए हैं तो यहाँ पर आर आर कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा, या फिर किसी टर्मिनल्स के लिए, ये देखिए वेरिएबल हमने नहीं बोला है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर वेरिएबल ले लेंगे तो वेरिएबल वाली एंट्री आपका गो टू में चली जाएगी, तो गो टू आपका कभी भी कॉन्फ्लिक्ट्स में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। तो वेरिएबल्स के लिए आपको चेक नहीं करना है, आपको टर्मिनल्स के लिए चेक करना है, या तो या फिर किसी टर्मिनल्स के लिए आपको कोई शिफ्ट एंट्रीज तो, तो नहीं है, तो अगर किसी टर्मिनल्स के लिए आउट एरो होंगे तो वहाँ पर शिफ्ट एंट्रीज हो जाएगी, तो फिर आपके वहाँ पर एस आर कॉन्फ्लिक्ट आ सकता है। तो ऐसा कोई भी सिचुएशन यहाँ पर नहीं है, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि given grammar is L R zero grammar because there is no S R और R R conflict in this L R zero parsing table. अब देखिए अगर ये ग्रामर एल आर जीरो है तो ये ग्रामर आपका एस एल आर वन भी होगी, ये ग्रामर आपका L A L R one भी होगी, और ये ग्रामर आपका सी एल आर वन या आप इसको एल आर वन भी बोल सकते हैं, एल आर वन भी होगी। अब चेक कीजिए क्या ये ग्रामर एल एल वन है, तो देखिए ये ग्रामर फर्स्ट ऑफ एस आपका हो जाएगा लेफ्ट ब्रैकेट, और यहाँ से देखिए first of L, first of L आपका हो जाएगा फर्स्ट ऑफ एस यानी लेफ्ट ब्रैकेट। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये ग्रामर आपका एल एल वन नहीं है, ये ग्रामर आपका एल एल वन नहीं है, क्योंकि आप या फिर यहाँ से भी देखकर बोल सकते हैं क्योंकि इस ग्रामर में आपका लेफ्ट रिकर्शन पॉसिबल है, लेफ्ट रिकर्शन आपका प्रेजेंट है, तो due to this left recursion this grammar is not an L L one grammar. तो आप देख रहे हैं कि ये ग्रामर एल आर जीरो है, एस एल आर वन है, एल एल आर वन है, सी एल आर वन है, लेकिन ये grammar L R L L one नहीं है। अब ये जो तो आप देख रहे हैं ये आपके हैं canonical collection of L R zero items, तो इनके बेसिस पर आप S L R one table भी बना सकते हैं। तो अगर आप S L R one table की बात करें तो S L R one table में आप अल्फा एरो बीटा की एंट्री करेंगे, इस रिडक्शन की एंट्री करेंगे फॉलो ऑफ अल्फा में। तो देखिए यहाँ पर फॉलो ऑफ एस कैलकुलेट कीजिए, फॉलो ऑफ एस क्या हो जाएगा, तो देखिए फॉलो ऑफ एस में, फॉलो ऑफ एस की बात करें तो follow of S starting symbol है, इसमें डॉलर आ जाएगा, ठीक है ना। फिर फिर यहाँ से देखिए follow of S is equal to follow of L और फॉलो ऑफ एल में देखिए आपका ये राइट ब्रैकेट आ जाएगा और यहाँ पर ये कॉमा आ जाएगा, ठीक है ना। यानी आर वन की एंट्री आप, आर वन की एंट्री आप डॉलर पर करेंगे, राइट ब्रैकेट पर करेंगे और कॉमा पर करेंगे, यानी लेफ्ट ब्रैकेट पर आप इसकी एंट्री नहीं करेंगे क्योंकि ये इसके फॉलो में नहीं आ रहा है, फॉलो ऑफ एस में नहीं आ रहा है। इसके लिए चेक कीजिए, फॉलो ऑफ एल चेक कीजिए, तो फॉलो ऑफ एल आपका हो जाएगा, यहाँ से देखिए ये राइट ब्रैकेट और यहाँ से देखिए कॉमा, ठीक है ना, राइट ब्रैकेट और कॉमा। तो फॉलो ऑफ एल आपका हो जाएगा यहाँ से राइट ब्रैकेट, यहाँ से हो जाएगा कॉमा। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि are to और आर थ्री के एंट्री आप यहाँ पर करेंगे, यानी आपका are to देखिए ये रहा, are to के एंट्री आप करेंगे कॉमा पर और राइट ब्रैकेट पर, ठीक है ना। और इसी तरीके से आर थ्री की एंट्री आप करेंगे कॉमा पर और राइट ब्रैकेट पर। तो ये आपको S L R one parsing table मिल जाएगा, ठीक है ना। इस canonical collection of L R zero items का यूज़ करके आपको ये S L R one parsing table मिल जाएगा। तो आप क्या देख रहे हैं कि इस S L R one parsing table में भी आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, तो ये ग्रामर भी आपका एस एल आर वन होगी। तो अगर एक ग्रामर एल आर जीरो है तो वो एस एल आर वन भी होगी। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट एल आर जीरो में नहीं है, कोई भी आर आर या S R conflict L R zero में नहीं है, तो एस एल आर वन में तो कॉन्फ्लिक्ट हो ही नहीं सकता, क्योंकि एल आर जीरो में आप कुछ रिड्यूस एंट्रीज को कम कर रहे हैं। देखिए एल आर जीरो में आप ब्लाइंडली फिल कर रहे हैं तो एल आर जीरो में रिड्यूस एंट्रीज ज़्यादा होंगी, एस एल आर वन में आप फॉलो ऑफ अल्फा की हेल्प से रिड्यूस एंट्रीज को फिल कर रहे हैं तो यहाँ पर रिड्यूस एंट्रीज आपका कम हो जाएंगी। तो चूंकि रिड्यूस एंट्रीज कम हो गई हैं तो एस एल आर वन में आपके कॉन्फ्लिक्ट्स भी कम हो जाएंगे। इसका मतलब अगर एल आर जीरो में कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है तो एस एल आर वन में भी आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। इसलिए हम ऐसा बोल सकते हैं कि अगर एक ग्रामर एल आर जीरो है तो वो ग्रामर आपका एस एल आर वन भी होगी। या इसका निगेशन ले, अगर एक grammar S L R one नहीं है तो वो एल आर जीरो भी नहीं है, क्योंकि अगर एक grammar S L R zero नहीं है यानी कम रिड्यूस एंट्रीज लेने पर भी उसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट है, अगर कम रिड्यूस एंट्रीज लेने पर भी उसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट है यानी एस एल आर वन नहीं है, तो रिड्यूस एंट्रीज को इंक्रीज करने पर तो डेफिनेटली वो जो पहले कॉन्फ्लिक्ट था वो तो रहेंगे ही रहेंगे, साथ में कुछ एक्स्ट्रा कॉन्फ्लिक्ट्स भी आ सकते हैं। इसका मतलब अगर एक grammar S L R one नहीं है तो वो एल आर जीरो भी नहीं होगी। तो इसका मतलब आप यहाँ पर ऐसा बोल सकते हैं कि जब भी आप कॉन्फ्लिक्ट को चेक करेंगे तो कॉन्फ्लिक्ट्स को चेक करने के लिए आप केवल एक्शन पार्ट को चेक करेंगे, गो टू पार्ट्स को आप कॉन्फ्लिक्ट्स के लिए चेक नहीं करेंगे, क्योंकि गो टू का पार्ट आपका कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। तो जैसे कि हमने आपको बताया कि अगर आप एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट के लिए चेक कर रहे हैं तो वहाँ पर मिनिमम वन आर होना चाहिए, यानी अगर आप किसी भी स्टेट को कॉन्फ्लिक्ट के लिए चेक कर रहे हैं तो वहाँ पर आपका वन रिडक्शन या वन फाइनल आइटम उस स्टेट पर आपका होना चाहिए, तब उस स्टेट पर हो सकता है कि आपका एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट हो। अगर लेट से उसी स्टेट पर आपको एक और रिड्यूस आइटम मिल जाता है तब तो वहाँ पर आर आर कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा। या लेट से उसी स्टेट पर अगर आपको किसी टर्मिनल के लिए कोई आउट एजेस मिल जाती है तो फिर वहाँ पर एस आर कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा। ठीक है ना? टर्मिनल के लिए इसलिए बोला है क्योंकि टर्मिनल की एंट्री आप करेंगे एक्शन में। अगर लेट से यहाँ पर कोई वेरिएबल है, कोई भी वेरिएबल है, तो वो एंट्री आपका एक्शन पार्ट में नहीं जाएगा, वो गो टू पार्ट में जाएगा, तो ये वेरिएबल कोई भी यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट नहीं करेगा। ठीक है ना? क्योंकि आप शिफ्ट कर रहे हैं केवल और केवल टर्मिनल्स पर। तो अगर लेट से ये आपका लेफ्ट ब्रैकेट है या आपका स्मॉल ए है तो आप टर्मिनल्स पर शिफ्ट करेंगे और ये आपका रिड्यूस हुआ है तो ये आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा यहाँ पर। या फिर अगर एक स्टेट पर दो दो फाइनल आइटम्स है, दो या दो से ज़्यादा फाइनल आइटम्स है, तो वहाँ पर वो आर आर कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा। या एक ही स्टेट पर एस आर और आर आर कॉन्फ्लिक्ट भी हो सकता है। लेट से यहाँ पर आपका दो फाइनल आइटम भी है और ये शिफ्ट भी हुआ है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये फर्स्ट एस आर कॉन्फ्लिक्ट है, ये सेकंड एस आर कॉन्फ्लिक्ट है और ये आर आर कॉन्फ्लिक्ट है। यहाँ पर यानी यहाँ पर दो एस आर कॉन्फ्लिक्ट है, ये एस आर कॉन्फ्लिक्ट, ये एस आर कॉन्फ्लिक्ट, दो एस आर कॉन्फ्लिक्ट और एक आर आर कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट है। तो कॉन्फ्लिक्ट के लिए आप यहाँ पर केवल और केवल टर्मिनल्स को देखेंगे क्योंकि टर्मिनल्स पर ही आप शिफ्ट करेंगे, वेरिएबल्स वाली एंट्री तो आपका गो टू वाले पार्ट में जाएगी। तो अगर यहाँ पर वेरिएबल्स है तो उसको आप कॉन्फ्लिक्ट्स के लिए चेक नहीं करेंगे। और कॉन्फ्लिक्ट चेक करने के लिए वन आर आपका कंपलसरी है, इसका मतलब आप केवल उन्हीं स्टेट्स को पिक करेंगे जिस पर कि कम से कम एक फाइनल, उन्हीं स्टेट्स को पिक करेंगे जिन स्टेट्स पर आपका फाइनल आइटम्स होंगे कॉन्फ्लिक्ट चेक करने के लिए। एक्शन पार्ट में ही आपके एस आर और आर आर कॉन्फ्लिक्ट आ सकते हैं और एक्शन पार्ट में होते हैं सिर्फ और सिर्फ टर्मिनल्स। इसका मतलब आप एरो पर जो चेक करेंगे वो टर्मिनल्स के लिए चेक करेंगे, ना कि वेरिएबल्स के लिए, क्योंकि वेरिएबल वाला पार्ट तो आपका गो टू में चला जाएगा और गो टू पार्ट किसी भी कॉन्फ्लिक्ट्स में आपका इन्वॉल्व नहीं होता है। ठीक है ना। लेट से अगर आपका ये सिचुएशन ये होती, ये कैपिटल ए होता तो ये गो टू पार्ट में जाता और ये आपका एक्शन पार्ट में जाता। तो एक्शन पार्ट में यहाँ पर अब आपका कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता क्योंकि ये वेरिएबल ए के लिए आपका ये शिफ्ट नहीं हुआ, वेरिएबल ए के लिए आपका ये गो टू पार्ट में गया है और ये जो है रिड्यूस हुआ है, ये रिड्यूस वाला पार्ट जाएगा एक्शन पार्ट में। तो आप ऐसा बोल सकते हैं यहाँ पर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट आपका नहीं है। लेकिन अगर आपने यहाँ पर कोई टर्मिनल ले लिया तो डेफिनेटली आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा in N R in L R zero parsing table. लेकिन अगर हम एस एल आर वन की बात करें तो क्या एस एल आर वन में आपका ये कॉन्फ्लिक्ट होगा? देखिए L R zero parsing table में तो डेफिनेटली आपका ये एस आर कॉन्फ्लिक्ट है क्योंकि स्मॉल ए के लिए आपने शिफ्ट किया है और यहाँ पर आप रिड्यूस कर रहे हैं, तो एल आर जीरो में तो ये आपका S L R S R conflict है। लेकिन क्या एस एल आर वन में ये एस आर कॉन्फ्लिक्ट है? तो देखिए एस एल आर वन में ये एस आर कॉन्फ्लिक्ट हो भी सकता है और एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं भी हो सकता है। ये दोनों चीज़ें डिपेंड करेंगी फॉलो ऑफ अल्फा पर, क्योंकि आप इस रिडक्शन की एंट्री कर रहे हैं, इस रिडक्शन की एंट्री कर रहे हैं फॉलो ऑफ अल्फा में। तो लेट से अगर follow of alpha intersection small a is equal to phi है, इसका मतलब अगर फॉलो ऑफ अल्फा जो आपको टर्मिनल्स दे रहा है और जो टर्मिनल ए हैं ये दोनों डिसजॉइंट है, अलग अलग हैं, तो फिर आपका यहाँ पर कोई भी एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। तो उस केस में आप ऐसा बोल सकते हैं कोई भी आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, क्योंकि इसकी जो एंट्री आप करेंगे, इस रिड्यूस की एंट्री आप करेंगे, वो स्मॉल ए पर नहीं करेंगे, ठीक है ना? वो आप करेंगे फॉलो ऑफ अल्फा वाले टर्मिनल्स पर, और चूँकि फॉलो ऑफ अल्फा और ए स्मॉल ए आपके डिसजॉइंट है तो इसलिए आपका यहाँ पर कोई भी एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। तो एस आर कॉन्फ्लिक्ट तब आएगा जब फॉलो ऑफ अल्फा, या आप ऐसा बोल सकते हैं A belongs to follow of alpha. तो अगर आपका A belongs to follow of alpha हुआ तो आपका वहाँ पर एस आर कॉन्फ्लिक्ट आ जाएगा, क्योंकि स्मॉल ए पर आप शिफ्ट एंट्री कर रहे हैं और स्मॉल ए पर ही आपका, स्मॉल ए पर भी आपका ये रिड्यूस एंट्री भी आएगी। तो स्मॉल ए पर आपका इस स्टेट के लिए आपका शिफ्ट रिड्यूस दोनों एंट्रीज आ जाएंगी, तो डेफिनेटली आपका यहाँ पर फिर वहाँ पर आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट होगा। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि combination of final and non final, combination of final and non final item may cause S R और R R conflict. When two final item reduce on the same state, then definitely there are RR conflict in LR0. इसी तरीके से अगर हम बात करें अल्फा एरो बीटा और गामा एरो डेल्टा, तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि दो फाइनल आइटम रिड्यूस हुए हैं एक सेम स्टेट पर, तो एल आर जीरो के केस में तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर आर आर कॉन्फ्लिक्ट मिलेगा, लेकिन एस एल आर वन के केस में यहाँ पर आर आर कॉन्फ्लिक्ट हो भी सकता है और आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। तो वो डिपेंड करेगा, क्योंकि देखिए इस रिडक्शन की एंट्री आप करेंगे फॉलो ऑफ अल्फा पर और इस रिडक्शन की एंट्री आप करेंगे फॉलो ऑफ गामा पर। तो अगर follow of alpha intersection follow of gamma अगर आपका फाई होगा, यानी दोनों डिसजॉइंट होंगे, यानी इस ये रिडक्शन अलग टर्मिनल्स पर जा रहा है, ये रिडक्शन अलग टर्मिनल्स पर जा रहा है, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि फिर वहाँ पर कोई भी आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। लेकिन लेट से आपका follow of alpha intersection follow of gamma, अगर ये आपका फाई नहीं है, फाई नहीं है इसका मतलब कोई टर्मिनल कॉमन है, तो सेम कॉमन टर्मिनल पर आपकी इन दोनों रिडक्शन की एंट्रीज आप करेंगे तो फिर डेफिनेटली वहाँ पर आपका आर आर कॉन्फ्लिक्ट आ जाएगा। अब एक और एग्जांपल लेते हैं। लेट से प्रोडक्शन है आपका L arrow L dash L arrow B dash L arrow C dash and L arrow L, ये आपका लेट से आपका एक आइटम है और लेफ्ट ब्रैकेट के लिए आप जा रहे हैं एल एरो, देखिए लेफ्ट ब्रैकेट के लिए आप जाएंगे डॉट एल पर, ठीक है ना। तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट है या नहीं है? तो देखिए more than one final item है तो डेफिनेटली यहाँ पर आपका कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे। लेट से ये रिडक्शन है आर वन, आर टू, ये रिडक्शन है आपका आर थ्री, और ये जो है आपका लेट से ये आपका स्टेट नंबर वन है और ये स्टेट नंबर लेट से आपका थ्री है। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि लेफ्ट ब्रैकेट के लिए आप एस थ्री पर जा रहे हैं, ठीक है ना, शिफ्ट कर रहे हैं थर्ड स्टेट पर। तो तो यहाँ पर कितने कॉन्फ्लिक्ट होंगे? तो देखिए यहाँ पर आपके आर आर कॉन्फ्लिक्ट कितने होंगे? तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि देखिए आर वन आर टू आपका कॉन्फ्लिक्ट होगा, आर टू आर थ्री आपका कॉन्फ्लिक्ट होगा और आर वन आर थ्री आपका एक कॉन्फ्लिक्ट होगा। यानी three C two which is equal to three, यानी आपके total three R R conflict होंगे और थ्री आर आर क्या हो जाएँगे? R one R two, R two R three and R one R three, ये आपके थ्री आर आर कॉन्फ्लिक्ट होंगे। और कितने एस आर कॉन्फ्लिक्ट होंगे? आपके थ्री ही एस आर कॉन्फ्लिक्ट होंगे, क्योंकि देखिए ये आपका थर्ड स्टेट पर आप जा रहे हैं, यानी S three R one, S three R two, S three R three, यानी थ्री एस आर कॉन्फ्लिक्ट होंगे और थ्री ही आपके आर आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर होंगे। तो टोटल आपके यहाँ पर सिक्स कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाएँगे और ये स्टेट आपका इनएडिकेटेड स्टेट हो जाएगी। चेक करते हैं, check the following grammar is L R zero और not. Check the following grammar is L R zero और नॉट. तो ये प्रोडक्शन है आपका E plus T slash T and T arrow I. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके लिए ऑग्यूमेंट ग्रामर लिखते हैं। तो ऑग्यूमेंट ग्रामर आपका हो जाएगा E dash arrow E, E arrow E plus T slash T and T arrow I. देखिए ये आपका फर्स्ट प्रोडक्शन है, तो लेट से ये आपका आर वन है, ये आपका सेकंड प्रोडक्शन है ई एरो टी, लेट से आपका ये आर टू रिडक्शन है, ठीक है ना, ये आपका आर टू रिडक्शन है, और टी एरो आई ये लेट से आपका आर थ्री रिडक्शन है। तो आपकी ग्रामर में थ्री प्रोडक्शन है, या आप ऐसे बोल सकते हैं कि यहाँ पर थ्री रिडक्शंस आपके हैं। आपको चेक करना है कि ये ग्रामर आपका एल आर जीरो होगी या नहीं होगी। तो सबसे पहले हमने ऑगमेंटेड ग्रामर यहाँ पर लिखा, फिर ऑगमेंटेड ग्रामर जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये जो ऑगमेंटेड ग्रामर में ये प्रोडक्शन है ई डैश एरो ई, ये जो प्रोडक्शन है ई डैश एरो ई, ये आपकी ग्रामर का पार्ट यहाँ पर नहीं है। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये किसी कॉन्फ्लिक्ट में भी आपका इन्वॉल्व नहीं करेगा। ये ई डैश एरो ई जो है ये आपका किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व नहीं करेगा, क्योंकि ये तो आपकी ग्रामर का पार्ट ही नहीं है, ये आपने केवल और केवल यूज़ किया है फॉर सक्सेसफुल कंप्लीशन। ये आपकी ग्रामर में तीन प्रोडक्शन है, ये तो आपने केवल सक्सेसफुल कंप्लीशन के लिए यूज़ किया है, तो ये किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में ये प्रोडक्शन आपका पार्टिसिपेट नहीं करेगा। या आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो E dash arrow E dot जो होगा ये आपका रिडक्शन है ही नहीं, ये केवल आप सक्सेसफुल कंप्लीशन के लिए यूज़ कर रहे हैं। रिडक्शन केवल यहाँ पर तीन होंगे, क्योंकि आपके ओरिजिनल ग्रामर में केवल थ्री ही प्रोडक्शन है। ये फर्स्ट रिडक्शन, ये सेकंड रिडक्शन और ये थर्ड रिडक्शन, ये कोई रिडक्शन नहीं है, क्योंकि तो ये तो आपकी ग्रामर का पार्ट ही नहीं है, ये तो आपने ऑगमेंट किया है फॉर सक्सेसफुल कंप्लीशन। हो जाएगा आपका E arrow dot E plus T slash dot T, और देखिए फिर से आपका ई आ चुका है, डॉट ई पर है, तो अगर ये ई वाला प्रोडक्शन आप रिपीट करेंगे तो आपको यही मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए टी है, तो टी वाला प्रोडक्शन आप लेंगे तो आपको मिल जाएगा टी एरो डॉट आई। तो ये आपको आपकी इनिशियल स्टेट हो जाएगा, आई जीरो स्टेट हो गई है आपकी। अब देखिए कैपिटल ई के लिए लगाइए, तो कैपिटल ई के लिए अगर आप गो टू लगाएंगे, यानी go to I naught comma capital E, तो आपको मिल जाएगा closure of, closure of Closure of E dash arrow E dot comma E arrow E dot plus T, इसका क्लोजर, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर दो प्रोडक्शन ऐसे हैं जिनमें ई से पहले डॉट है, तो अगर आप गो टू लगाएँगे कैपिटल ई पर, ये दो प्रोडक्शन ऐसे हैं जिसमें ई से पहले डॉट है, तो डॉट आपका ई के बाद शिफ्ट हो जाएगा और उसका ले लेंगे आप क्लोजर, यानी इन दोनों का आप क्लोजर लेंगे E dash arrow dot E, तो इसका आप गो टू लेंगे तो ये डॉट ई के बाद शिफ्ट हो जाएगा। ऐसे ही ये वाला प्रोडक्शन में डॉट है जो आपका ई से पहले है तो डॉट ई के बाद आ जाएगा और फिर इनका ले लेंगे आप क्लोजर। तो देखिए इसका क्लोजर आप लेंगे तो आपको यही मिल जाएगा और जब इसका क्लोजर लेंगे तब भी आपको यही मिल जाएगा, यानी इसका क्लोजर लेने पर आपको यही चीज़ मिल जाएगी। तो ये आपकी स्टेट हो जाएगी, लेट से ये आपका I one state है। अब देखिए ई के लिए आप पॉसिबिलिटी कवर कर चुके हैं, एक और पॉसिबिलिटी है आपका यहाँ पर टी के लिए। तो अगर आप टी के लिए गो टू लगाएँगे तो आपको मिल जाएगा closure of E arrow T dot, और जिसका कि क्लोजर लेने पर आपको यही मिल जाएगा। तो ये लेट से आपका आई टू स्टेट है, आई टू स्टेट है, और ये रिडक्शन जो हुआ है, ये कौन सा रिडक्शन हुआ है, ये रिडक्शन यहाँ पर हुआ है आपका are to. देखिए इस स्टेट पर आपका are to reduction हुआ है। और एक पॉसिबिलिटी है आपका यहाँ पर स्मॉल आई के लिए, तो अगर स्मॉल आई के लिए आप गो टू लेंगे तो आपका हो जाएगा closure of T arrow I dot, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर कौन सा रिडक्शन हुआ है, आपका आर थ्री रिडक्शन हुआ है, और ये कौन सी स्टेट हो जाएगी, ये आपका I three state हो जाएगी। अब देखिए फिर देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपका ये तो कंप्लीटेड है, ये वाला प्रोडक्शन तो कंप्लीटेड है, यहाँ पर प्लस के लिए आपका गो टू लग सकता है, यानी go to I one comma plus, तो प्लस पर अगर आप गो टू लगाएँगे तो आपका ये हो जाएगा equal to closure of closure of E arrow E plus dot T, और इसका अगर आप क्लोजर लेंगे तो यहाँ पर टी वाला प्रोडक्शन भी ऐड हो जाएगा, यानी टी एरो डॉट आई भी यहाँ पर ऐड हो जाएगा, यानी आपको ये, ये स्टेट मिल जाएगी। ये स्टेट हो जाएगा लेट से आपका आई फोर, ये आपका आई फोर स्टेट है और ये आपका ऑलरेडी कंप्लीटेड है, ये भी कंप्लीटेड है। अब इसकी हम बात करें तो यहाँ पर आप अगर टी की बात करें तो टी के लिए अगर आप यहाँ पर गो टू लगाएँगे, यानी go to I four comma capital T, तो आपका आ जाएगा closure of E arrow E plus T dot, और इसका क्लोजर लेने पर आपको यही मिल जाएगा और ये आपकी स्टेट हो जाएगा फिफ्थ, यानी आई फाइव हो जाएगा ये। और ये आपका जो रिडक्शन हुआ है ये आपका यहाँ पर आर वन रिडक्शन हुआ है, ठीक है ना। और अगर आप यहाँ गो टू लगाएँगे आई के लिए तो आपको मिलेगा closure of T arrow I dot, और आपको ये, ये वाली स्टेट मिल जाएगी अगर स्मॉल आई की आप बात करें तो। यानी इस गिवन ग्रामर के लिए अगर आप canonical collection of L R zero items बनाएँगे तो आपका ये मिल जाएगा।
अब देखिए ये, ये यहाँ पर इस स्टेट को देखिए, ये, ये आपका रिड्यूस हुआ है, लेकिन यहाँ पर केवल एक ही आइटम रिड्यूस हुआ है, तो आपका कोई भी आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा और किसी भी टर्मिनल के लिए आपका कोई भी आउट एरो यहाँ पर नहीं है, तो कोई एस आर कॉन्फ्लिक्ट भी नहीं होगा, यानी no R R no S R conflict on this state. इसको देखिए यहाँ पर भी कोई आपका एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। इस, इस तरीके से यहाँ पर भी कोई आपका आर आर या एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, क्योंकि एक ही आइटम्स यहाँ पर रिड्यूस हुआ है, केवल एक ही आइटम रिड्यूस हुआ है, तो आपका आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। किसी टर्मिनल पर कोई भी आउट आउट एरो नहीं है, आउट एरो नहीं है किसी भी टर्मिनल पर, तो कोई एस आर कॉन्फ्लिक्ट भी यहाँ पर नहीं है। यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि यहाँ पर आपका कोई भी एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। कुछ बच्चे ये सोच रहे होंगे कि इसको हमने क्यों नहीं लिया, यहाँ पर तो आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट होना चाहिए था। देखिए ये प्लस, यानी प्लस क्या है आपका टर्मिनल, यानी टर्मिनल के लिए आपने यहाँ पर गए हैं, इसका मतलब ये शिफ्ट एंट्री होगी। देखिए ये प्लस के लिए आप यहाँ पर गए हैं तो यहाँ पर आपकी क्या होगी, ये शिफ्ट एंट्रीज होंगी, ठीक है ना, और ये आपका रिड्यूस हो गया है। तो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि यहाँ पर इस वाली स्टेट पर आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट आना चाहिए, क्योंकि आपने प्लस के लिए इसको शिफ्ट किया है। प्लस क्या है आपका टर्मिनल, यानी प्लस आपका टर्मिनल है तो एक्शन में जाएगा, और एक्शन में होता है शिफ्ट रिड्यूस, यानी प्लस के लिए आपने शिफ्ट किया है और ये आपका रिड्यूस हुआ है, तो एस आर कॉन्फ्लिक्ट होना चाहिए। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि प्लस के लिए यहाँ पर शिफ्ट तो हुआ है, इस फर्स्ट स्टेट पर आपका टर्मिनल प्लस के लिए शिफ्ट तो हुआ है, शिफ्ट एस फोर तो हुआ है, लेकिन कोई भी रिडक्शन यहाँ पर नहीं हुआ है, क्योंकि ये प्रोडक्शन तो आपकी ग्रामर का पार्ट ही नहीं है। अगर आप बोल रहे हैं कि यहाँ पर कोई रिडक्शन हुआ है तो मुझे बताइए यहाँ पर कौन सा रिडक्शन हुआ है। रिडक्शन तो हमारे पास केवल तीन ही है, आर वन, आर टू और आर थ्री. ये तो रिडक्शन आपका कोई था ही नहीं। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी रिडक्शन नहीं हुआ है, क्योंकि रिडक्शन यानी ओरिजिनल ग्रामर में आपके थ्री ही प्रोडक्शन है, तो केवल तीन ही यहाँ पर रिडक्शन होंगे, तो ये कोई रिडक्शन नहीं है। इसका मतलब यहाँ पर कोई एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। ये आपने सिर्फ इसलिए यूज़ किया है ताकि वन स्टेट पर आप डॉलर के लिए, डॉलर के लिए इसको एक्सेप्टेड लिख सकें, ठीक है ना। यानी फर्स्ट स्टेट पर आपको ये प्रोडक्शन मिला है तो आप डॉलर पर इसको सक्सेसफुल कंप्लीशन यानी एक्सेप्टेड के लिए इसको लिख सकें, बस इस पर्पज़ के लिए आपने इसको यूज़ किया है। अदरवाइज ये तो आपकी ग्रामर का पार्ट ही नहीं है, इसलिए ये आपका कोई रिडक्शन भी नहीं होगा, यानी यहाँ पर आपका कोई भी एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि given grammar is L R zero grammar because there is no S R और R R conflict in this L R zero parsing table या in this canonical collection of L R zero items. इसकी अब देखिए ग्रामर अगर आपका एल आर जीरो है तो ये ग्रामर आपका एस एल आर वन भी होगी, ये ग्रामर आपका L A L R one भी होगी, और ये ग्रामर आपका सी एल आर वन या जिसको कि आप एल आर वन भी बोल सकते हैं ये भी होगी। अब चेक कीजिए क्या ये ग्रामर एल एल वन है, तो देखिए ये ग्रामर एल एल वन नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर लेफ्ट रिकर्शन पॉसिबल है, लेफ्ट रिकर्शन प्रेजेंट है, तो due to this left recursion the given grammar is not L L one, तो ग्रामर एल एल वन नहीं होगी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, check the following grammar is L R zero और नॉट. और ग्रामर है आपका E arrow लेट्स से हमने इसको राइट रिकर्सिव कर दिया है T plus E slash T and T arrow I ठीक है ना? तो यहाँ पर देखिए फ़र्स्ट रिडक्शन है आपका E arrow T plus E second reduction है आपका E arrow T and third reduction है आपका यहाँ पर टी एरो आई तो सबसे पहले आप इसके लिए ऑगमेंटेड ग्रामर लिखेंगे। ऑगमेंटेड ग्रामर किस तरीके से लिखेंगे? आप यहाँ पर ई डैश एरो ई वाला प्रोडक्शन लिखेंगे और फिर स्टार्ट करेंगे closure of E dash arrow E dash से, यानी closure of E dash arrow dot E से आप स्टार्ट करेंगे। तो ई वाले प्रोडक्शन आप यहाँ पर इंक्लूड कर लेंगे, ठीक है ना? ई वाले प्रोडक्शन आप यहाँ पर इंक्लूड करेंगे तो E arrow dot T plus E slash dot T. अब आपको टी वाले प्रोडक्शन भी यहाँ पर इंक्लूड करना पड़ेगा तो आपको मिल जाएगा टी एरो डॉट आई. तो ये आपको मिल जाएगा ज़ीरो स्टेट, या स्टार्टिंग स्टेट आपको यहाँ पर मिल जाएगा आई। अब देखिए कैपिटल ई की अगर आप बात करें तो कैपिटल ई के लिए अगर आप गो टू लगाएँगे तो आपको मिल जाएगा closure of E dash arrow E dot और इसका क्लोजर लेने पर आपको यही मिल जाएगा। यानी ये आपका सक्सेसफुल कंप्लीशन के लिए आप इसको यूज़ करेंगे, ये आपका I one state हो जाएगा और ये आप यूज़ करेंगे फॉर सक्सेसफुल कंप्लीशन, यानी एक्सेप्टेड के लिए आप इसको यूज़ करेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट आपका टी के लिए गो टू हो सकता है यहाँ पर, तो अगर आप टी के लिए गो टू लगाएँगे तो डॉट आपका टी के बाद हो जाएगा, यानी आप ऐसा बोल सकते हैं closure of E arrow T dot plus E comma E arrow T dot, यानी इन दोनों का आपको क्लोजर लेना पड़ेगा। तो अगर आप लिखेंगे go to I naught comma T is equal to closure of this, यानी इन दोनों का आपको क्लोजर लेना पड़ेगा क्योंकि डॉट टी से पहले डॉट इन दोनों में आ रहा है तो आपका डॉट टी के बाद यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। अब देखिए इसका क्लोजर लेंगे तो आपको यही मिल जाएगा और यहाँ पर इसका क्लोजर लेंगे तो वो भी आपको यही मिल जाएगा, यानी इन दोनों का क्लोजर लेने पर आपको यही मिल जाएगा। ये आपकी स्टेट हो जाएगा आई टू स्टेट। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये आइटम आपका रिड्यूस हुआ है और ये कौन सा आइटम है आपका, ये आइटम है are to, यानी आपका यहाँ पर are to reduction हुआ है, यानी फन वन आइटम आपको यहाँ पर मिल गया जो आपका फाइनली यहाँ पर रिड्यूस हुआ है। और देखिए यहाँ पर प्लस के लिए आपका यहाँ पर शिफ्ट भी जाएगा, प्लस के लिए आपका यहाँ पर शिफ्ट भी जाएगा, ठीक है ना। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि इस स्टेट पर आपको एस आर कॉन्फ्लिक्ट मिल गया है। देखिए ये आइटम तो आपका रिड्यूस हो गया है और प्लस के लिए आपका यहाँ पर आउट एजेस जाएगी, यानी शिफ्ट जाएगा प्लस के लिए, तो आपका यहाँ पर एस आर कॉन्फ्लिक्ट मिल जाएगा। खैर उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। देखिए ये टी के लिए आपका हो जाएगा। नेक्स्ट पॉसिबिलिटी अगर स्मॉल आई की आप बात करें तो स्मॉल आई के लिए क्या हो जाएगा, तो देखिए स्मॉल आई के लिए आपका हो जाएगा closure of T arrow I dot और इसका क्लोजर लेने पर आपको यही मिल जाएगा। ये आपकी थर्ड स्टेट हो गई, थर्ड स्टेट हो गई। और यहाँ पर कौन सा रिडक्शन हुआ है आपका, आर थ्री रिडक्शन हुआ है। अब देखिए इस स्टेट पर आपका कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर एक ही आइटम रिड्यूस हुआ है और किसी भी टर्मिनल के लिए कोई भी आउट एरो यहाँ पर नहीं गया है, यानी कोई भी एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है यहाँ पर।
अब ये आपका ऑलरेडी कंप्लीटेड है, इसकी हम बात करें तो आपका प्लस के लिए आपका यहाँ पर मूव जाएगा। तो प्लस के लिए अगर आप यहाँ पर गो टू लगाएँगे, यानी go to I two comma plus तो आपका डॉट जो है वो आई प्लस के बाद शिफ्ट हो जाएगा। यानी आप ऐसा बोल सकते हैं closure of T plus dot E और इसका क्लोजर लेने पर आपका ई वाले प्रोडक्शन भी यहाँ पर ऐड हो जाएँगे, यानी E arrow dot T plus E slash dot T. अब यहाँ पर टी आ चुका है तो टी वाला प्रोडक्शन भी यहाँ पर ऐड हो जाएँगे, यानी टी एरो डॉट आई, यानी इसका क्लोजर लेने पर आपको ये वाले स्टेट मिल जाएगा। तो ये स्टेट लेट से आपका आई फोर स्टेट है, फोर्थ स्टेट आपको मिल जाएगी। अब इस आई फोर की हम बात करें तो यहाँ पर एक तो आपका पॉसिबिलिटी हो सकती है कैपिटल ई के लिए। तो कैपिटल ई के लिए अगर आप गो टू फ़ंक्शन लगाएँगे, यहाँ पर कैपिटल ई के लिए अगर आप गो टू फ़ंक्शन लगाएँगे तो आपको मिल जाएगा closure of E arrow T plus E dot, ठीक है ना। और ई और डॉट के बाद ई आपका केवल एक ही प्रोडक्शन में आ रहा है, इसका मतलब आपको ये स्टेट मिल जाएगी। तो ये स्टेट आपका हो जाएगा आई फाइव, ये आपकी आई फाइव स्टेट हो जाएगा। और यहाँ पर आपका रिडक्शन कौन सा हुआ है, रिडक्शन हुआ है आपका आर वन। तो अगेन हम ऐसा बोल सकते हैं कि इस स्टेट पर आपका कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा क्योंकि आपका एक ही आइटम रिड्यूस हुआ है। लेकिन देखिए इस स्टेट पर आपको एस आर कॉन्फ्लिक्ट मिल गया है, ठीक है ना, क्योंकि देखिए आपने शिफ्ट किया है फोर्थ स्टेट पर, यानी एस फोर, एस फोर आपका आएगा यहाँ पर प्लस के लिए, प्लस के लिए एस फोर, और रिड्यूस हुआ है आपका R two, R two production आपका रिड्यूस हुआ है, यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि S four R two conflict यहाँ पर है, S four R two conflict आपका यहाँ पर है, यानी एस आर कॉन्फ्लिक्ट इस सेकंड स्टेट पर आपका यहाँ पर प्रेजेंट है। तो देखिए इसको हम आगे देखेंगे तो प्लस के लिए आपका पॉसिबिलिटी यहाँ पर कवर हो चुकी है। अब टी के लिए अगर हम बात करें तो टी के लिए देखिए दो प्रोडक्शन है, तो टी के लिए अगर आप गो टू लगाएँगे तो आपको मिल जाएगा closure of E arrow T dot plus E and E arrow T dot, यानी टी के लिए आपको सेम यही स्टेट मिल जाएगी। तो टी के लिए आपको यही स्टेट यहाँ पर मिल जाएगा। अब एक और पॉसिबिलिटी यहाँ पर हो सकती है आपका स्मॉल आई के लिए। तो स्मॉल आई के लिए अगर आप गो टू लगाएँगे तो आपको मिल जाएगा closure of T arrow I dot, और उस केस में आपको यही मिल जाएगा। यानी जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपके इसके canonical collection of L R zero items में आपकी टोटल सिक्स स्टेट होंगी, जीरो टू फाइव। और यहाँ पर स्टेट टू जो है वो आपकी इनएडिक्वेटिव स्टेट है। स्टेट टू आपकी जो होगी वो इनएडिक्वेटिव स्टेट है क्योंकि यहाँ पर आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट है और इनफैक्ट आपका यहाँ पर S four R two conflict होगा इन एल आर जीरो। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि given grammar is not L R zero grammar, given grammar is not an L R zero grammar, given grammar is not a L R zero grammar. ये ग्रामर आपके एल आर जीरो ग्रामर नहीं है क्योंकि L R zero parsing table में, L R zero parsing table में आपको यहाँ पर स्टेट नंबर टू पर आपको एक एस आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर मिल रहा है, यानी यहाँ पर इनएडिक्वेटिव स्टेट यहाँ पर प्रेजेंट है। लेकिन चेक कीजिए क्या ये ग्रामर आपका एल एल है, तो देखिए एल एल, एल एल भी नहीं है क्योंकि यहाँ पर लेफ्ट फैक्टरिंग है। तो लेफ्ट फैक्टरिंग प्रेजेंट होने की वजह से आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये ग्रामर आपका एल एल वन भी नहीं है। तो ये ग्रामर एल एल वन भी नहीं है क्योंकि लेफ्ट फैक्टरिंग है यहाँ पर, और ये ग्रामर आपका एल आर जीरो भी नहीं है। अब चेक करते हैं क्या ये grammar S L R one होगी।
तो देखिए कॉन्फ्लिक्ट एल आर ज़ीरो में आ रहा है केवल एक सेकंड स्टेट पर, कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है केवल एल आर ज़ीरो में एक सेकंड स्टेट पर। तो देखिए सेकंड स्टेट पर कॉन्फ्लिक्ट इसलिए आ रहा है क्योंकि आपने इस प्लस के लिए, प्लस के लिए इस सेकंड स्टेट पर आपकी जो एंट्री हो रही है वो हो रही है, शिफ्ट कर रहे हैं आप इस फोर्थ स्टेट पर यानी एस फोर, और रिडक्शन हो रहा है आपका ये आर टू, यानी S four R two S R conflict मिल रहा है आपको इस सेकेंड स्टेट पर। तो चेक कीजिए, अब आपको ये पता है कि ये जो रिड्यूस एंट्री है ये L R zero parsing table में हम ब्लाइंडली फिल करेंगे, लेकिन एस एल आर वन में हम ये जो रिड्यूस एंट्री को फिल करेंगे फॉलो ऑफ ई में। तो देखिए यहाँ पर फॉलो ऑफ ई क्या है, फॉलो ऑफ ई, ई आपका स्टार्टिंग सिंबल है, तो फॉलो ऑफ ई आपका डॉलर हो जाएगा, ठीक है ना, फॉलो ऑफ ई आपका यहाँ पर डॉलर हो जाएगा। यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि, यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि S L R one parsing table में ये जो रिड्यूस एंट्री है ये ब्लाइंडली फिल ना होकर के केवल और केवल डॉलर में ही आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसका मतलब ऐसा बोल सकते हैं कि S L R one parsing table में आपका कोई भी एस आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर नहीं होगा। तो ये given grammar is an S L R one grammar because there is no S there is no S R और R R conflict in S L R one parsing table, क्योंकि S L R one parsing table में ये प्लस के लिए आपका शिफ्ट होगा सेकंड स्टेट पर, सेकंड स्टेट पर प्लस के लिए तो आपका ये एस फोर होगा, शिफ्ट फोर होगा, और ये रिडक्शन जो होगा ये फॉलो ऑफ ई में जाएगा, और फॉलो ऑफ ई है आपका डॉलर, यानी ये are to की एंट्री आप करेंगे केवल और केवल डॉलर पर। तो एल एल तो एल आर जीरो में तो आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन एस एल आर वन में आपका कोई भी एस आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर नहीं है। अब चूंकि ये ग्रामर आपका एस एल आर वन है तो ये ग्रामर आपका L A L R one भी होगी, और ये ग्रामर आपका सी एल आर वन या आप बोल सकते हैं कि एल आर वन भी ये ग्रामर होगी। तो ये ग्रामर एल एल वन नहीं है, एल आर जीरो नहीं है, लेकिन S L R one, L L R one और सी एल आर वन है। तो एस एल आर वन के केस में, एस एल आर वन के केस में नंबर ऑफ इनएडिक्वेटिव स्टेट यहाँ पर जीरो हो जाएंगी, क्योंकि एस एल आर वन के केस में ये जो इन आई टू स्टेट है ये कॉन्फ्लिक्ट में पार्टिसिपेट नहीं कर रही है। देखिए एल आर जीरो में तो कॉन्फ्लिक्ट होगा, लेकिन एस एल आर वन में कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व हो चुका है, क्योंकि रिड्यूस एंट्री जाएगी फॉलो ऑफ ई पर, और ये आपका जैसा कि देख पा रहे हैं अब यहाँ पर कोई भी एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। तो एस एल आर वन के केस में नंबर ऑफ इनएडिकेटिव स्टेट यहाँ पर जीरो है, जबकि एल आर जीरो के केस में नंबर ऑफ इनएडिकेटिव स्टेट यहाँ पर वन है, और वो स्टेट आपका टू होगी, सेकेंड स्टेट। तो देखिए इसके लिए हम टेबल बना रहे हैं आपका। तो टेबल किस तरीके से आप क्रिएट करेंगे, एक्शन पार्ट और एक होगा आपका गो टू पार्ट। तो एक्शन पार्ट में आप एंट्री करेंगे टर्मिनल्स की, टर्मिनल्स हैं आपका आई प्लस और डॉलर, और आपके जो वेरिएबल्स हैं, वेरिएबल्स हैं यहाँ पर आपका ई और टी, तो वेरिएबल्स हो जाएंगे आपका ई और टी। और यहाँ पर हम ले रहे हैं state number zero one two three four and five, total आपकी फाइव स्टेट्स होंगी यहाँ पर। तो ये हो गया आपका एक्शन पार्ट जिसमें कि शिफ्ट रिड्यूस एंट्री होगी, और ये आपका हो जाएगा गो टू पार्ट जिसमें कि आपका स्टेट नंबर होंगे। तो देखिए ज़ीरो स्टेट के लिए देखिए, ज़ीरो स्टेट के लिए आप कैपिटल ए पर, कैपिटल ई के लिए आप शिफ्ट कर रहे हैं फ़र्स्ट स्टेट पर, तो कैपिटल ए के लिए शिफ्ट कर रहे हैं फ़र्स्ट स्टेट पर, कैपिटल टी के लिए ज़ीरो स्टेट पर कैपिटल ए के लिए आपका फ़र्स्ट स्टेट पर आप जा रहे हैं तो गो टू में वन एंट्री आ जाएगा। कैपिटल टी आपका वेरिएबल है, उसके लिए आप सेकंड स्टेट पर जा रहे हैं तो आपका गो टू में टू आ जाएगा। उसके अलावा शिफ्ट एंट्रीज के लिए देखिए स्मॉल आई पर आप शिफ्ट कर रहे हैं, स्मॉल आई पर आप शिफ्ट कर रहे हैं थर्ड स्टेट पर, तो स्मॉल आई के लिए आपका ये हो जाएगा एस थ्री, यानी शिफ्ट कर रहे हैं थर्ड स्टेट पर। अब देखिए फ़र्स्ट स्टेट पर देखिए ये आपका ये कंप्लीट हो रहा है, सक्सेसफुल कंप्लीशन हो रहा है, E dash arrow E dot, यानी आप ऐसा बोल सकते हैं कि फ़र्स्ट स्टेट पर डॉलर के लिए आप यहाँ पर एक्सेप्टेड की एंट्री कर देंगे। अब सेकंड स्टेट की अगर आप बात करें तो सेकंड स्टेट पर देखिए आप ऐसा बोल सकते हैं कि प्लस के लिए शिफ्ट हुआ है, प्लस के लिए, प्लस क्या है आपका टर्मिनल है, प्लस के लिए शिफ्ट हुआ है और वो शिफ्ट हुआ है आपका फोर्थ स्टेट पर। तो देखिए प्लस के लिए शिफ्ट हुआ है और शिफ्ट हुआ है आपका फोर्थ स्टेट पर और एक आइटम रिड्यूस हुआ है, are to reduce हुआ है। तो ये L R zero parsing table में, L R zero parsing table में आप ब्लाइंडली रिड्यूस एंट्रीज को फिल करते हैं तो आप इस are to की एंट्री कर देंगे इस एंटायर रो में, इस एंटायर रो में आप इसकी एंट्री कर देंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक एस आर कॉन्फ्लिक्ट आपका आ चुका है। और फिर देखिए यहाँ पर आपका किसी भी वेरिएबल के लिए कोई भी आउट एज नहीं है तो आपका गो टू पार्ट में कोई भी एंट्री यहाँ पर नहीं होगी। अब थर्ड स्टेट की अगर आप बात करें तो ये आपका थर्ड स्टेट हो जाएगा। थर्ड स्टेट पर आपका रिडक्शन हुआ है और वो रिडक्शन हुआ है आपका आर थ्री, यानी ब्लाइंडली आप आर थ्री को फिल कर देंगे यहाँ पर, तो ब्लाइंडली आपने आर थ्री को यहाँ पर फिल कर दिया। अब बात करें आप फोर्थ स्टेट की, तो फोर्थ स्टेट पर आपका फोर्थ स्टेट पर देखिए शिफ्ट हुआ है कैपिटल आई के लिए, कैपिटल शिफ्ट हुआ है स्मॉल आई के लिए, तो स्मॉल आई के लिए शिफ्ट हुआ है थर्ड स्टेट पर, तो स्मॉल आई के लिए ये शिफ्ट हुआ है आपका थर्ड स्टेट पर। और देखिए कोई भी आइटम यहाँ पर रिड्यूस नहीं हुआ है, लेकिन गो टू वाले पार्ट की एंट्री यहाँ पर होंगी क्योंकि वेरिएबल के लिए आपके यहाँ पर आउट ट्रांजेक्शन है, आउट एरो है वेरिएबल्स के लिए। तो कैपिटल ए के लिए आपका एंट्री हो जाएगी फाइव और कैपिटल ई के लिए आपकी एंट्री हो जाएगी फाइव और कैपिटल टी के लिए आपकी एंट्री हो जाएगी यहाँ पर टू। अब उसी तरीके से फिफ्थ स्टेट को देखिए, फिफ्थ स्टेट पर आपका रिडक्शन हुआ है और ये रिडक्शन हुआ है आपका आर वन, यानी ब्लाइंडली आप इसकी एंट्री कर देंगे R one R one R one, और कोई भी वेरिएबल्स के लिए आउट एरो नहीं है तो आपका गो टू पार्ट में कोई भी आपका एंट्री यहाँ पर नहीं होगी। तो ये आपके L R zero parsing table हो जाएगी इस गिवन ग्रामर के लिए, इस गिवन ग्रामर के लिए। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं आपका चूंकि यहाँ पर एस आर कॉन्फ्लिक्ट है इस सेकंड स्टेट पर, तो इसलिए ये given grammar is not an L R zero grammar. लेकिन अगर आप S L R one parsing table की बात करें तो आपका S L R one parsing table में ये जो रिड्यूस एंट्री है are to, ये जाएगा आपका फॉलो ऑफ ई पर, और फॉलो ऑफ ई क्या है, फॉलो ऑफ ई है आपका डॉलर, यानी केवल डॉलर में आपकी एंट्री होंगी। तो ये जो अब जो आप देख रहे हैं ये आपका S L R one parsing table है, जिसमें कि आपका कोई भी एस आर कॉन्फ्लिक्ट अब यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है। आर वन की एंट्री कहाँ होगी, तो देखिए आर वन की एंट्री होगी आपका फॉलो ऑफ़ ई में, यानी फॉलो ऑफ़ ई आपका हो जाएगा डॉलर, फॉलो ऑफ़ ई आपका हो जाएगा डॉलर, यानी ये एंट्री आप करेंगे डॉलर पर are to की। इसी तरीके से आर वन की एंट्री भी आप केवल डॉलर में करेंगे तो ये आपका आर वन की एंट्री भी डॉलर में आएगी, फॉलो ऑफ़ ई में आएगा। और यहाँ पर देखिए फॉलो ऑफ़ टी क्या हो जाएगा, फॉलो ऑफ़ टी हो जाएगा आपका फॉलो ऑफ़ ई, और फॉलो ऑफ़ टी यहाँ से हो जाएगा आपका प्लस, यानी प्लस और डॉलर के लिए आप एंट्री करेंगे आर थ्री की। तो आर थ्री की एंट्री होगी प्लस और डॉलर के लिए, यानी ये वाली एंट्री अब आप यहाँ पर नहीं करेंगे, क्योंकि फॉलो ऑफ़ टी आपका हो जाएगा फॉलो ऑफ़ ई, यानी डॉलर आपको मिल गया, और फॉलो ऑफ़ टी यहाँ से आपका हो जाएगा प्लस, तो प्लस और डॉलर पर आप इसकी एंट्री करेंगे। तो आर थ्री की एंट्री आपने की है प्लस और डॉलर पर, तो ये आपका टेबल हो जाएगा S L R one parsing table. तो ये भी आपने कैलकुलेट किया on the basis of canonical collection of L R zero item. तो आप क्या देख रहे हैं कि एल आर जीरो में आपका शिफ्ट रिड्यूस कॉन्फ्लिक्ट था, लेकिन एस एल आर वन में वो शिफ्ट रिड्यूस कॉन्फ्लिक्ट आपका यहाँ पर रिजॉल्व हो गया है। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट एल आर जीरो में प्रेजेंट है तो हो सकता है कि वो कॉन्फ्लिक्ट आपका एस एल आर वन में रिजॉल्व हो जाए। हो सकता है कि एल आर जीरो में आपका एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट हो, लेकिन एस एल आर में वो कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट ना हो, क्योंकि एस एल आर वन में ये जो रिड्यूस एंट्री जो आप फिल करेंगे ये ब्लाइंडली फिल ना करके फॉलो ऑफ अल्फा के बेसिस पर करेंगे, जिसकी की जिसकी की जिससे कि हो सकता है कि आपका एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट आपका मिनिमाइज हो जाए। तो इसलिए ऐसा हो सकता है कि एक ग्रामर एल आर जीरो ना हो लेकिन एस एल आर वन हो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है कि एक grammar S L R one नहीं हो और एल आर जीरो हो, क्योंकि अगर एक ग्रामर, देखिए क्या क्या केसेस हो सकते हैं, अगर एक ग्रामर एल आर जीरो है तो डेफिनेटली एस एल आर वन भी होगी, क्योंकि अगर एल आर जीरो में कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है तो एस एल आर वन में तो कॉन्फ्लिक्ट आने के कोई चांसेज ही नहीं है, क्योंकि एस एल आर वन में तो आपके रिड्यूस एंट्रीज कम ही होंगी, ठीक है ना। इसका मतलब एक ग्रामर अगर एल आर जीरो है तो डेफिनेटली वो एस एल आर वन होगी। अगर एक ग्रामर एस एल आर वन नहीं है तो वो ग्रामर एल आर जीरो भी नहीं होगी, क्योंकि एस एल आर वन नहीं है। एस एल आर वन कब नहीं होगी? एस एल आर वन तब नहीं होगी जब S L R one parsing table में कोई एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट हो। तो कम रिड्यूस होने पर भी अगर कोई एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट है तो रिड्यूस एंट्रीज को इंक्रीज करने पर वो जो पहले वाला कॉन्फ्लिक्ट तो बना ही रहेगा, साथ के साथ कोई एक्स्ट्रा कॉन्फ्लिक्ट भी आ सकता है। इसका मतलब अगर एक ग्रामर एस एल आर वन नहीं है तो वो ग्रामर आपका एल आर जीरो भी नहीं होगी। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि L R zero implies S L R one. इसका मतलब ऐसा हो सकता है कि एक ग्रामर एल आर जीरो भी हो और एस एल आर वन भी हो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि एक ग्रामर एल आर जीरो हो और एस एल आर वन ना हो। लेकिन ऐसा हो सकता है कि एक ग्रामर एल आर जीरो ना हो लेकिन वो एस एल आर वन हो, एक ग्रामर एल आर जीरो ना हो लेकिन एस एल आर वन हो, क्योंकि हो सकता है कि यहाँ पर कोई कॉन्फ्लिक्ट हो लेकिन एस एल आर वन में वो कॉन्फ्लिक्ट आपका सॉल्व हो जाए। जैसे इसी केस में देखिए ये ग्रामर एल आर जीरो नहीं है लेकिन एस एल आर, क्योंकि ये ट्रू होगा आपका, ये ट्रू होगा आपका या तो जीरो जीरो में या फिर जीरो वन में या फिर आपका वन वन में। इसका मतलब ऐसा हो सकता है कि ग्रामर दो एल आर जीरो भी हो और एस एल आर वन भी हो। ऐसा हो सकता है कि ग्रामर एल आर जीरो ना हो लेकिन एस एल आर वन हो, या ऐसा भी हो सकता है कि ग्रामर एल आर जीरो भी ना हो और एस एल आर वन भी ना हो। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि एक ग्रामर आपका एल आर जीरो हो लेकिन एस एल आर वन ना हो।
और इसका आप निगेशन ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा कि अगर एक grammar S L R one नहीं है तो वो ग्रामर आपका एल आर ज़ीरो भी नहीं होगी। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो एस एल आर वन है, ये आपका वर्क करता है based on canonical collection of L R zero items. तो जैसा कि आपने यहाँ पर देखा कि जो S L R one parsing table में आपका एक्शन पार्ट में गो टू पार्ट में आपका कोई भी चेंजेस नहीं है, यानी go to part L R zero और एस एल आर वन का एग्जैक्टली सेम रहेगा, या एक्शन पार्ट में आपका केवल चेंज होगा और एक्शन पार्ट में भी शिफ्ट एंट्रीज में कोई चेंज नहीं होगा। एक्शन पार्ट में भी आपका जो जो चेंजेस होगा वो केवल रिड्यूस एंट्रीज में होगा और वो रिड्यूस एंट्रीज में चेंज होगा according to follow of alpha के बेसिस पर। क्योंकि आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, आप यहाँ पर फ्यूचर इन्फॉर्मेशन को गेट कर रहे हैं कि आपको जो रिडक्शन अप्लाई करना है वो आप ब्लाइंडली अप्लाई न करके आप कहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो आप वो रिडक्शन कहाँ पर अप्लाई करेंगे ये इन्फॉर्मेशन आपको देगा फॉलो ऑफ ई से। तो आप फ्यूचर इन्फॉर्मेशन आप यूज़ कर रहे हैं, फॉलो ऑफ ई क्या दे रहा है, फॉलो ऑफ ई आपको फ्यूचर इन्फॉर्मेशन देगा to get where to write this correct reduction, because in L R zero you are writing reductions blindly in entire row. जबकि यहाँ पर आपका क्या हो रहा है कि आप जो रिडक्शन अप्लाई कर रहे हैं वो केवल उन्हीं symbols में कर रहे हैं जो कि वो फॉलो ऑफ अल्फा में आ रहे होंगे, यानी अगर उस अल्फा को वो फॉलो करते होंगे, अल्फा के बाद अगर वो टर्मिनल्स पॉसिबल होंगे तभी आप वहाँ पर वो रिडक्शन लगा सकते हैं, अदरवाइज वो सिचुएशन उस ग्रामर के लिए कभी भी पॉसिबल नहीं हो सकती है। तो आप वहाँ पर फिर एरर को, एरर मैसेज को डिस्प्ले कराएंगे या ब्लैंक सेल कर देंगे उसके लिए। तो ब्लैंक सेल का मतलब होता है एरर। तो ये ग्रामर आपका एस एल आर वन तो होगी लेकिन एल आर जीरो नहीं होगी। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि S L R one is more powerful than L R zero, क्योंकि कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स आपके यहाँ पर रिजॉल्व हो जाएंगे। जैसे कि देखिए S R conflict L R zero में था लेकिन एस एल आर वन में वो कॉन्फ्लिक्ट आपका रिजॉल्व हो गया है। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि S L R one is more powerful than L R zero. ये नंबर ऑफ ब्लैंक सेल्स जो होंगे वो एल आर जीरो में एस एल आर वन में आपके एल आर जीरो से ज़्यादा होंगे, ठीक है ना। तो नंबर ऑफ ब्लैंक सेल्स चूंकि एस एल आर वन में ज़्यादा है तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि एरर डिटेक्टिंग कैपेबिलिटी भी इसकी बढ़ जाएगी, या यहाँ पर आप एरर को अर्लियर डिटेक्ट कर सकते हैं, जबकि एल आर जीरो में आपका जो एरर डिटेक्शन है वो वीक होता है क्योंकि लेटर स्टेज में, लेटर स्टेज में आप उसको डिटेक्ट करेंगे। तो देखिए आप यहाँ पर एस आर कॉन्फ्लिक्ट कैसे डिटेक्ट करेंगे। तो सबसे पहली बात यह है कि एस आर या आर आर कॉन्फ्लिक्ट को अगर आप डिटेक्ट करने जा रहे हैं तो आप एक ऐसी स्टेट को चूज करेंगे जिसमें कि कोई भी फाइनल आइटम प्रेजेंट हो। तो लेट से अगर ये एक ऐसी स्टेट है जहाँ पर कि आपका फाइनल आइटम प्रेजेंट है, लेट से आपका I three state है, और अगर उस पर किसी भी टर्मिनल के लिए, किसी भी टर्मिनल के लिए अगर आपका कोई भी आउट एरो है तो फिर डेफिनेटली वहाँ पर आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट होगा इन एल आर जीरो, ठीक है ना। लेट से आपका ये स्मॉल ए के लिए आपका फिफ्थ स्टेट पर जा रहा है तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि अगर आप L R zero parsing table बनाएंगे तो L R zero parsing table में ये लेट से जो आपका रिडक्शन हुआ है ये रिडक्शन है आपका आर वन, ये आर वन रिडक्शन है।
तो और टर्मिनल्स और, और टर्मिनल्स हैं आपके यहाँ पर स्मॉल है स्मॉल बी और डॉलर्स। तो एल आर ज़ीरो के केस में एल आर ज़ीरो के केस में आप ब्लाइंडली इस रिडक्शन को फिल करेंगे तो आप एंटायर रो में इस ब्लाइंडली इस रिडक्शन को फिल करेंगे और स्मॉल ए के लिए आपका ये शिफ्ट हुआ है टर्मिनल्स के लिए शिफ्ट हुआ है ये आपका एस फाइव में। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं एल आर ज़ीरो में आपका ये आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर आ जाएगा। यानी आप क्या करेंगे एस आर कॉन्फ्लिक्ट्स के लिए एक ऐसी स्टेट को फाइंड आउट करेंगे जहाँ पर कि आपका फाइनल आइटम या रिड्यूस आइटम हो और फिर टर्मिनल्स के लिए आउट एरो को यहाँ पर सर्च करेंगे। वेरिएबल के लिए नहीं चेक करना है। लेट से अगर आपका यहाँ पर वेरिएबल होता, कैपिटल ए होता या कैपिटल बी होता तो फिर यहाँ पर कोई एस आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, क्योंकि कैपिटल बी के लिए आपका ये एंट्री फिर गो टू वाले पार्ट में जाती और यहाँ पर फिर आप लिखते स्टेट नंबर फाइव। तो कैपिटल होने पर आपका कोई यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, क्योंकि कैपिटल होने पर तो फिर कैपिटल बी होने पर या वेरिएबल होने पर तो फिर ये एंट्री आपका जो है वो गो टू वाले पार्ट में जाती है, ठीक है ना। तो ये एंट्री ना करके आप गो टू वाले पार्ट की एंट्री करते तो फिर आपका यहाँ पर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता। लेकिन चूँकि आपका यहाँ पर टर्मिनल है तो उस टर्मिनल होने की वजह से आपका ये S R conflict L R zero में प्रेजेंट है। अब एस एल आर वन में ये एस आर कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट होगा या नहीं होगा ये डिपेंड करेगा इस रिडक्शन पर, ठीक है ना। इस रिडक्शन की एंट्री आप कहाँ पर करेंगे, तो आप इसके लिए चेक करेंगे फॉलो ऑफ एल ए, यानी फॉलो ऑफ ए, आप ऐसा बोल सकते हैं follow of A intersection A is equal to five. अगर ये आपका follow of A intersection A is equal to five है, फाइव है, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि स्मॉल ए पर ये शिफ्ट एंट्रीज करेंगे और ये रिड्यूस एंट्रीज यहाँ पर नहीं आएगी, ठीक है ना। क्योंकि इंटरसेक्शन अगर आपका फाइव है तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो रिड्यूस लेट से फॉलो ऑफ ए आपका है स्मॉल बी और डॉलर, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि रिड्यूस एंट्रीज आप करेंगे स्मॉल बी और डॉलर के लिए, तो अब आपका वो जो एस आर कॉन्फ्लिक्ट था वो यहाँ पर रिजॉल्व हो चुका है, ठीक है ना। वो एस आर कॉन्फ्लिक्ट जो है वो अब यहाँ पर रिजॉल्व हो चुका है, क्योंकि फॉलो ऑफ ए आपका ए ए नहीं है, follow of A intersection A आपका फाइव है। आप ऐसा बोल सकते हैं कि स्मॉल ए पर शिफ्ट रिड्यूस होंगी और रिड्यूस एंट्री आप यहाँ पर नहीं करेंगे, तो फिर आपका ये grammar S L R one हो जाएगी। और लेट से अगर small A belongs to follow of A है, या आप ऐसा बोल सकते हैं कि follow of A intersection A is not equal to five, यानी अगर कोई भी कॉमन टर्मिनल है, लेट से कॉमन टर्मिनल है आपका स्मॉल ए, यानी स्मॉल ए अगर आपका कॉमन टर्मिनल है तो फिर आप इन दोनों के लिए आपका एक ही सेल पर, स्मॉल ए के लिए आपका उस स्टेट पर एक ही सेल पर शिफ्ट भी एंट्रीज भी आएगी और रिड्यूस एंट्रीज भी आएगी। देखिए यहाँ से आएगी शिफ्ट एंट्रीज और फॉलो ऑफ ए में चूंकि आपका स्मॉल ए है, क्योंकि small A belongs to follow of A, तो आपका स्मॉल ए के लिए आपकी रिड्यूस एंट्रीज भी आएगा, तो फिर ये grammar S L R one नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर आपका एस आर कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट होगा। अब आर आर कॉन्फ्लिक्ट की अगर हम बात करें तो आर आर कॉन्फ्लिक्ट में भी आप ऐसा बोल सकते हैं कि आप एक ऐसी स्टेट को फाइंड आउट करेंगे जहां पर कि आपका कोई भी फाइनल आइटम प्रेजेंट हो, और फिर उस स्टेट पर आप चेक करेंगे कि क्या कोई दूसरा भी फाइनल आइटम प्रेजेंट है। अगर कोई दूसरा प्रेजेंट होगा तो डेफिनेटली यहाँ पर फिर आपका आर आर आपका आर आर कॉन्फ्लिक्ट आ जाएगा, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये grammar आपका LR ज़ीरो नहीं होगी, क्योंकि स्टेट नंबर थ्री पर, स्टेट नंबर थ्री पर लेट से टर्मिनल है आपके ए बी और डॉलर आपके अब ब्लाइंडली यहाँ पर फिल कर रहे हैं, ये रिडक्शन लेट से है आर वन और ये सेकेंड रिडक्शन है लेट से आपका are to, तो आपका यहाँ पर R one R two conflict आ जाएगा, क्योंकि आप R one R one R one और R two R two R two को ये ब्लाइंडली यहाँ पर फिल करेंगे। तो LR ज़ीरो में डेफिनेटली आपका ये आर आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर होगा, लेकिन SLR वन में कॉन्फ्लिक्ट ये आर आर होगा या नहीं होगा ये डिपेंड करेगा आपका फॉलो ऑफ ए और फॉलो ऑफ बी पर। लेट से फर्स्ट केस है follow of A intersection follow of B, let से अगर आपका ये फाई है, इसका मतलब आप ऐसा बोल सकते हैं लेट से फॉलो ऑफ ए है स्मॉल ए और फॉलो ऑफ बी है स्मॉल बी, यानी आर वन की एंट्री आप करेंगे स्मॉल ए पर और are to की एंट्री आप करेंगे स्मॉल बी पर, तो अब आपका यहाँ पर कोई भी आर आर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, ठीक है ना, क्योंकि ये ये आपका फाई है तो ये एंट्री जाएंगी फॉलो ऑफ ए पर, ये रिडक्शन जाएगा फॉलो ऑफ बी पर, तो कोई भी आपका आर आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर नहीं होगा। लेकिन अगर मान लीजिए कि ये आपका फाई नहीं है, यानी कोई कॉमन टर्मिनल इनमें है और लेट से वो कॉमन टर्मिनल है स्मॉल ए, ठीक है ना, स्मॉल ए इसकी एंट्री है स्मॉल ए डॉलर पर और इसकी एंट्री है लेट से स्मॉल ए और बी पर, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि यहाँ पर जाएगा आपका आर वन आर वन, ठीक है ना, और यहाँ पर आपका फॉलो ऑफ बी पर जाएगा आपका are to और यहाँ पर हो जाएगा are to, तो डेफिनेटली आपका ये आर आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर प्रेजेंट है, तो फिर ये grammar आपका SLR वन नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर आपका आर आर कॉन्फ्लिक्ट प्रेजेंट है। तो अगर follow of A intersection follow of B is not equal to phi है तो डेफिनेटली ये आप ऐसा बोल सकते हैं कि grammar SLR one नहीं होगी क्योंकि इस कॉमन टर्मिनल पर आपको आर आर कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर मिले।